हेलो दोस्तों, अगेन से गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to testbook dot com. I hope आप लोगों को मेरी ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही होगी और आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और बढ़िया से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। उम्मीद तो यही करते हैं कि हमारे पढ़ाए हुए इन करंट अफेयर्स से आप लोग जो है वो अपने एग्जाम में परफॉर्म करके आएँ, प्रश्नों को सॉल्व करके आएँ और बहुत सारे जो है वो नंबर अपने बकेट में रखें। तो इस सेशन में हम लोग यहाँ पर जनवरी से लेकर के अपने अभी तक के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है उनका रिवीजन करेंगे। वैसे ऐसे कई सारे सेशन आप लोगों के चलते रहेंगे जिसमें आप लोगों को अलग अलग तरीके के क्वेश्चन, अलग अलग हमारे जो टॉपिक के क्वेश्चंस हैं वो आप यहाँ पर आसानी से बना पाएँ। लेकिन इसके पहले मैं चाहूँगा आज आप लोगों से कि आज आप इस वीडियो की जो लिंक है वो अपने व्हाट्सएप ग्रुप के स्टेटस को बनाइए, अपने टेलीग्राम लिंक को यहाँ पर शेयर करिए, अपने जो आपका कोई टेलीग्राम का चैनल है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर जुड़ पाएँ और इस क्लास में वो आपके साथ कम्पीट कर पाएँ। तो सभी लोगों से ये छोटा सा निवेदन है और जितने लोगों ने भी ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया है उन सभी लोगों को मैं यहाँ पर तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा और वो जय हिंद लिख करके बता सकते हैं कि सर हमने वीडियो को शेयर कर दिया है। तो ये शानदार सेशन जिसमें हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं अपने पूरे एक साल के करंट अफेयर्स, उसकी शुरुआत होने जा रही है। थोड़े से क्वेश्चन आप लोगों को लगेंगे कि सर हमको ये क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन परेशान नहीं होना है, टिके रहना है, खेलते रहना है और बैटिंग करते रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस शानदार हमारे डेली आठ बजे वाली क्लास के सेशन में आज हम करंट अफेयर्स आपको यहाँ पर कराने वाले हैं। सेशन को जल्दी से आप अपने, मैंने क्या क्या बोला, सभी लोग अगर अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर लगा लेंगे तो मेरे लिए एक अच्छा सा एक बोल सकते हैं कि मेरे लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो चलिए तो शुरू करते हैं। यहाँ पर 150 स्टूडेंट्स के साथ मैं चाहूँगा क्लास की शुरुआत की जाए और जितने भी यहाँ पर 150 स्टूडेंट हैं अगर वो क्लास में उपस्थित हो चुके हैं तो अपनी यहाँ पर अटेंडेंस को मार्क कर देंगे बाय लाइक का दस सेशन, सेशन को लाइक करके, और जो लोग लाइक ऑलरेडी कर चुके हैं वो थम्स अप वाला स्माइली जो है वो बना करके भेज देंगे। चलिए तो बहुत बढ़िया, तो सभी लोग यहाँ पर हो चुके हैं, सात बच्चों की कमी है 150 में, ठीक है। चलिए मैं भी अपनी अटेंडेंस मार्क कर देता हूँ। हाँ चलिए तो बहुत बढ़िया, तो यहाँ पर अब छह बच्चों की कमी है डेढ़ सौ में। पहला क्वेश्चन आने से पहले अगर आपने अभी तक testbook की सुपर कोचिंग में एनरोल नहीं किया तो आज ही एनरोल करिए। इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज के वीडियोस देखने के लिए, रिकॉर्डेड और हमारी लाइव क्लासेस पढ़ने के लिए COUPON Code इस्तेमाल कर सकते हैं। पंकज सर का नाम आप पंकज लिखिए और चौबे का सी लगाइए, सी नहीं लगाएंगे तो काम नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो बहुत बढ़िया तरीके से लोगों ने यहाँ पर COUPON Code का इस्तेमाल करते हुए डिस्काउंट रेट पर सारी चीजों को ले रहे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं। अगर आप पीछे हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए। पहले प्रश्न को हम लोग यहाँ पर लाने से पहले जितने भी नए स्टूडेंट हैं उनके लिए ये मैं बोलना चाहूंगा कि हमारा जो टेलीग्राम का जो लिंक है वो ये है, यहां पर आप ये सर्च कर सकते हैं GK GS with Pankaj Chaubey sir, ये सर्च बॉक्स में, या आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी जुड़ सकते हैं। चलिए पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर लेकर के आते हैं, बहुत आसान है। हमारा ये जनवरी का क्वेश्चन है। 24 जनवरी को हमारे यहां पर माई सी जी एच एस यहां पर मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया था? Central government health scheme. Scheme के क्वेश्चन बहुत देखे जा रहे हैं, तो यहां पर पहला क्वेश्चन स्कीम से ही है। My sorry central government health scheme जो है ये किसने लॉन्च किया है? माई हमारे सी जी एच एस। तो यहां पर जनता बोले सर मनसुख मांडविया जी को करना चाहिए, स्वास्थ्य मिनिस्टर यही है हमारे देश के, तो जिनको देख करके मन में होता है सुख, मनसुख मांडविया ये हमारे देश के हेल्थ मिनिस्टर हैं, हेल्थ मिनिस्टर हैं। और दोस्तों ये हमारे राज्यसभा के मेंबर हैं, गुजरात से चुन करके आते हैं, राज्यसभा के मेंबर गुजरात से चुन के आते हैं। अगला क्वेश्चन फरवरी 2022 का है, कैलिफोर्निया में आयोजित हमारे performance by the female actor on the leading role का गिल्ट अवार्ड किसने जीता है? Guild award female actress best कौन थी? जेसिका चेंटन है, हमारे वाइस हवार्ड है, डायने क्रूगर है या मैकेंजी फ्राई है? तो यहाँ पे जेसिका चेंटन लग रहा है, यहाँ पे वगीसा को भी लग रहा है, नीसा को भी लग रहा है, क्योंकि भैया ऑस्कर भी इनको मिला है, लेकिन गिल्ड अवार्ड भी क्या जेसिका चेंटन को मिला था, इसके लिए आप यहां पर देखिए तो जेसिका चेंटन बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों ये इस बार की ऑस्कर विजेता भी हैं और इनको गिल्ट अवार्ड भी यहां पर आप देखेंगे शानदार तरीके से मिला था। यार मूवी कौन सी थी जेसिका चेंटन की जिसके लिए इनको मिला हुआ था अवार्ड, किसी को पता है क्या? <coughs> तो यहां पर जेसिका चेंटन कौन सी मूवी की एक्ट्रेस थी जिनकी जिसके लिए इनको ऑस्कर भी मिला और गिल्ट अवार्ड भी मिला? यहाँ पे सी ओ डी ए ये जो मूवी थी बेस्ट मूवी ये हमारी ऑस्कर में बनी थी और ये एक्ट्रेस भी यहां पर इस मूवी की थी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने मार्च में एक अवार्ड से है। भारत में आयोजित वर्ल्ड इनोवेशन कांग्रेस में हमारे आईटी सेक्टर का जो एक्सीलेंस अवार्ड है वो किसको दिया गया? यहाँ पे intelligent IT hub private limited है, यहाँ पे वन सॉफ्ट टेक्नोलॉजी है, फ्यूजन आईटी सॉल्यूशंस है या एनेबल्ड आईडी सॉल्यूशंस हो जाएगा। तो काफी लोग यहाँ पे परेशान दिख रहे हैं इस क्वेश्चन में। तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा एलोविड आईटी सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, जिसको यहाँ पर आईटी सेक्टर का हमारा जो है इनोवेशन एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन आपके सामने, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो आयोजन है मार्च में ये हुआ था, यहां पर सबसे पहला जो हमारा पदक है वो किसने हासिल किया? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम। जल्दी से सारे लोगों को जवाब देना है जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। <clears throat> तो जनता का जवाब आने आना शुरू हो गया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। कोमल कहर की तरफ बहुत सारे लोग जा रहे हैं, यहाँ पर कोमल की तरफ जितने लोग जा रहे हैं मुझे लगता है कि उनका जवाब यहाँ पर सही होने वाला है। <clears throat> तो कोमल की तरफ जितने लोग जा रहे हैं, कोमल कोहर इस नंबर वन की लिस्ट पे आपको दिखाई देंगी। दोस्तों ये जो हमारा गेम है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, ये हमारा बेंगलोर में आयोजित हुआ, बेंगलोर में ये आयोजित हुआ था। और ये जो हमारा गेम है इसमें जैन यूनिवर्सिटी, जैन यूनिवर्सिटी जो है वो नंबर एक की पोजीशन पर आई थी। इसने 32 मेडल टोटल जीते थे, 32 टोटल मेडल, जिसमें से गोल्ड मेडल जो है वो 20 थे, 20 गोल्ड मेडल जो सबसे ज्यादा थे, जिसकी वजह से ये हमारे नंबर एक की बनी। तो 2022 का जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स है वो बेंगलोर में हुआ। अब हमसे पूछेगा सर 2023 का कहां पर होने वाला है, तो 2023 का ये उत्तर प्रदेश में होगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 में हमारे यूपी में होने वाले हैं। बहुत शानदार तरीके से आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछेगा। जैन यूनिवर्सिटी यहाँ पे नंबर एक की पोजीशन पे थी 32 मेडल के साथ। अगला क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों है अप्रैल का। 26 अप्रैल 2022 में शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी के तौर पर किसको चुना गया था? अंशुल स्वामी है, रजनीश कुमार है, विशाखा मूले है या एलवी वैद्यन है। एक अपॉइंटमेंट है जो कि एक बैंक से संबंधित है, <laughs> कोशिश कर सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे जनता का जवाब आना शुरू हो चुका है। सर अंशुल स्वामी की तरफ टिक करके नंबर ले सकते हैं, मैंने टिक कर दिया है, जवाब सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहां पर हमारा पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, इसको हमारे कौन से साल तक बढ़ा दिया गया है? बहुत ध्यान सुनिएगा, ये स्कीम और हमारे जो प्रोग्राम है जरूर पूछे जा रहे हैं, इसीलिए यहां पर आपको ये क्वेश्चन दिख रहा है। हमारा PM enviro sorry employment pro generation programme में इसको कौन से साल तक बढ़ाया गया है? तो दोस्तों 2026 तक, 2026 तक इसको बढ़ाया गया है। मोदी जी को लगता है कि 2024 में भी वही जीत करके आएंगे, इसीलिए 2026 का प्लान अभी से बना के बैठे हुए। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, स्टार ऑफ गवर्नेंस का स्कॉच अवार्ड किसको दिया गया है? आज सुबह मैंने जब नवंबर के करंट अफेयर्स पढ़ा रहा था तो मैंने वहां पर स्कॉच अवार्ड स्कीम जो थी उसमें लक्ष्मी भंडार को दिया था वेस्ट बंगाल की। लेकिन अगर पूछा गया स्टार ऑफ गवर्नेंस का जो स्कॉच अवार्ड है ये किसको मिला <laughs> एजुकेशन सेक्टर में, तो एजुकेशन के देखेंगे तो मैंने आपको बताया था वेस्ट बंगाल नंबर एक पर है। अगर हम यहां पर गुड गवर्नेंस की बात करेंगे, गुड गवर्नेंस में कौन था, तो गुड गवर्नेंस में हमारे अगर देखा जाएगा तो सबसे नंबर एक पर आंध्र प्रदेश था, आंध्र प्रदेश नंबर एक पर था। <laughs> दोस्तों मिस इंडिया वर्ल्ड टाइटल्स के खिताब से संबंधित व्यक्ति कौन है? मिस इंडिया का वर्ल्ड वाइड जो टाइटल है वो किसने जीता? राशि चंदेल है, निर्मल कौर है, अंजलि सिंह है या खुशी पटेल है? खुल करके एक बार सब लोग यहां पर कोशिश करिए, मुझे लगता है कि नंबर आपको मिलेगा जरूर। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए खुशी पटेल, ये यहां पर आप देखेंगे नंबर एक पर है। ये वर्ल्ड वाइड देखिए, इस क्वेश्चन को आपको मिस नहीं करना है। लेकिन अगर सिर्फ पूछा मिस इंडिया कौन है, सिर्फ मिस इंडिया दोस्तों अगर हमसे पूछ लिया तो सिनी सेट्टी, सिनी सेट्टी जो है ये मिस इंडिया का खिताब जीत करके यहां पर आपको दिखाई देंगी, समझ रहे हो कि नहीं। मिस वर्ल्ड अगर पूछ लिया कौन है तो मिस वर्ल्ड का जो खिताब है वो कैरोलिना विलवांस्का को मिला, कैरोलिना विलवांस्का ये कहाँ की है? ये हमारे बिल्कुल आपने सही समझा पोलैंड की है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको बताना है कि हमारे यहाँ पर जो यूनियन कैबिनेट ने हमारे मिड डे मील जो है उसका नाम क्या करने की घोषणा की है, क्या मिड डे मील को हम लोग इसके नाम से जानेंगे? तो सारे स्टूडेंट का यहाँ पर जवाब आता हुआ दिखाई दे रहा है कि सर सही जवाब होना चाहिए प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना। ये लग रहा है कई लोगों को, प्रधानमंत्री पोषण निर्माण भी कई लोगों को लग रहा है, तो काफी कंफ्यूजिंग है दोस्तों। मैं यहां पर आपको बताऊंगा प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण आर्टिकल नंबर 47 में हमारे ये जो है मिड डे मील का मतलब स्वास्थ्य की सेवाओं, स्वास्थ्य संबंधी बातों के बारे में बताया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के। ये डीपीएसपी के पार्ट नंबर फोर में आता है, पार्ट नंबर फोर में आपको देखने को मिलेगा। मिड डे मील का जो कॉन्सेप्ट है सबसे पहले चेन्नई ने शुरू किया था। चेन्नई मतलब तमिलनाडु ने सबसे पहले हमारे मिड डे मील का कॉन्सेप्ट को शुरू किया था। तो ये भी प्रश्न आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन को निपटने के लिए किस देश ने सोने के सिक्के लॉन्च किए? जुलाई 2022 में इन्फ्लेशन को कंट्रोल में लाने के लिए कौन सा ऐसा कंट्री है जिसने हमारे गोल्ड के जो कॉइन है उसकी शुरुआत की है? जल्दी से एक बार सभी लोग जवाब दे देंगे तो मजा ज्यादा आएगा। <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोली है सर जिम्बाब्वे होना चाहिए, जिम्बाब्वे की तरफ बहुत सारे लोग जा रहे हैं। तो जिम्बाब्वे जो कि हाइपर इन्फ्लेशन का बहुत दिनों से शिकार है, आप यहाँ पे जिम्बाब्वे के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। तो जिम्बाब्वे कैपिटल यहाँ की हरारे होती है और आपने देखा था कि पाकिस्तान को इसने हरा दिया था, पाकिस्तान को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हरा दिया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान फाइनल में पहुंच गया था। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, नौसेना में अमेरिका के दो एम एच सिक्सटी आर हमारे जो आ, हेलीकॉप्टर इंडिया में आए वो कहां पर आए थे? हमारे यहां पर M H sixty R helicopter जो इंडिया में आए वो कहां पर आए थे? त्रिवेंद्रम है, कालीकट है, कोचीन है या कोनूर है? जरा जवाब दीजिए सभी लोग। तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हमारे ये जो इंडियन नेवी के M H sixty R multi role helicopter है ये देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हमारे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिसका हेडक्वार्टर कोलंगनी में है, कोलोगनी में आप इसका हेडक्वार्टर देखेंगे, आपको बताना है कि यहां पर हमारे किस एयरलाइंस को उसने हमारे सस्टेनेबल इनिशिएटिव में शामिल किया है। Which Indian airline has joined the sustainable innovative spearheaded by the World Economic Forum? तो कई लोग स्पाइस जेट बोल रहे हैं, कई लोगों को इंडिगो लग रहा है। तो इंडिगो इंडिया की सबसे बेस्ट डोमेस्टिक एयर सर्विस के तौर पर जानी जाती है और इसी को शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जी ये नहीं करेंगे। <laughs> अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? सितंबर 2022 में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स लॉन्च हुआ और भारत की रैंक यहां पर क्या है? तो इस रैंक में यहां पर भारत की जो रैंक है वो 40वें नंबर पर दिखाई दे रही है। जैसे कि आप लोगों को कभी मैंने आप अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात की थी थोड़ी दिन पहले, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है तो सभी को याद रखना है, यहां पर हमारी रैंक 107वीं है और यह बहुत इंपॉर्टेंट है। हैप्पीनेस इंडेक्स अगर आपसे पूछा गया सर हैप्पीनेस खुशहाली में कौन से नंबर पे है, 136वें नंबर पे। इन्वायरमेंट में भैया हमारी रैंक कौन सी है? इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस में हम लोग बहुत पीछे हैं, 180वें नंबर पे। अरे बात समझ में आ रही कि नहीं? अगर हमसे पूछा गया भैया प्रेस के फ्रीडम में हमारी रैंक कौन सी, तो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमारी रैंक डेढ़ सौवीं है, डेढ़ सौ रैंक है हमारी। तो ये सारे हमारे इंडेक्सेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे और भी पूछने वाला हूं। अगला क्वेश्चन, 29 सितंबर को किस देश ने प्रशांत द्वीपीय राष्ट्रों के साथ साझेदारी की है? जो हमारे पैसिफिक आइलैंड्स हैं इनमें से किस कंट्री ने उनके साथ टाई अप किया हुआ है? मैक्सिको है, यूएसए है, न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है। <laughs> तो छोटे छोटे से देश है, फिजी हो गया हमारा, और भी पापा न्यू गिनिया हो गया, तो ये बहुत छोटे छोटे से द्वीप है हमारे गल्फ ऑफ पैसिफिक ओशियन में आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पर हमारे अमेरिका जो है उनको सुरक्षा देने के लिए उनके साथ टाई अप किया हुआ है, तो US is right answer. अक्टूबर 2022 में जी ट्वेंटी के साथ भारत के हमारे जो सिविल सिविल हमारे जो चेयरमैनशिप है वो कौन बनी है? <laughs> अमृत आनंदमयी देवी जी हैं, सदगुरु जग्गी वासुदेव हैं, प्रधानमंत्री हैं, या बाबा रामदेव हैं? रामदेव जी का भी नाम है यहाँ पे। तो आप सभी को पता होगा कि जी ट्वेंटी का जो हमारा इस बार अध्यक्ष कौन है, तो इंडिया है। और यहाँ पर हमारे चेयर ऑफ इंडिया है सिविल ट्वेंटी, वो बनाई गई है माता अमृत देवी आनंदमयी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टाटा ने हमारे एयरफोर्स के लिए विमान बनाना शुरू किया है। एयरफोर्स का ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग हमारे कहां पर की जा रही है टाटा के द्वारा? और यहां पर जनता ने खुल करके जवाब दिया कि सर ये गुजरात में होना चाहिए। तो गुजरात जितने लोग बोल रहे हैं, गुजरात के वडोदरा में ये हमारी शुरुआत की जा रही है। तो दोस्तों एक बार गुजरात जो है वो कई सारी संभावनाओं से भरा रहा। जैसे कि हमने यहां पर देखा कि हमारे देश का इस बार का defence expo path with the pride जो है वो गांधीनगर में शुरू हुआ और बहुत बढ़िया तरीके से यहां पर हमारे गांधीनगर में इसका समापन भी हुआ। तो ये बारहवां बारहवां था पाथ विथ प्राइड जो है इस बार का थीम था। यही नहीं दोस्तों, गुजरात ने इस बार बहुत सारी चीजें देखी कि इस बार चुनाव में भी बीजेपी गवर्नमेंट जब जीती है तो गुजरात ने बहुत सारे आधारशिला रखी गई। जैसे कि हमारे यहाँ का जो छत्तीसवां नेशनल गेम्स है वो भी हमारे अहमदाबाद से कई सारे शहरों में गुजरात के किया गया, ये भी हमारे गुजरात में हुआ। यही नहीं, हमारे देश में जो अर्बन कॉन्क्लेव है, अर्बन कॉन्क्लेव ये भी हमारे गुजरात के राजकोट नामक शहर में हुई। हमारे देश में अर्बन कॉन्क्लेव के बाद अगर हम बात करते हैं तो हमारे देश का जो सबसे बड़ा बोल सकते हैं कि आ, हमारा बल्क बल्क ड्रग पार्क है, ये भी हमारे गुजरात में बनाया गया। बल्क ड्रग पार्क ये भी हमारे गुजरात में आपको देखने को मिलेगा, जो कि हमारे कहां पर दोस्तों है, सभी जनता यहां पर बताएगी ये बल्क ड्रग पार्क कहां पे, तो हमारे भरूच में इसकी स्थापना की जा रही है। यही नहीं दोस्तों, हमारे यहाँ पर जो गति शक्ति विद्यालय है, गति शक्ति यूनिवर्सिटी है, ये भी कहां पर बनाया जा रहा है? गति शक्ति जो हमारा विश्वविद्यालय है ये भी वडोदरा में गुजरात में देखने को मिलेगा। तो गुजरात बहुत सारी चर्चा का केंद्र रहा। <laughs> सेमिकॉन इंडिया जो है, सेमिकॉन इंडिया ये भी हमारे गुजरात में ही इसकी शुरुआत की गई। सेमिकॉन इंडिया ये भी हमारे कहां पर, गुजरात में भी इसकी शुरुआत की गई, आप देख सकते हैं। <clears throat> दोस्तों यही नहीं, हमारे गुजरात में जब सारे इनॉग्रेशन और बहुत सारी चीजें हो रही थी तो झूलतो पुल के नाम से फेमस मोचू नदी के के ऊपर, मोचू रिवर के ऊपर बनाया गया पुल गिरा, जिसमें कई सारे लोग जो है वो हमारे गिर करके उनकी मृत्यु हो गई। तो ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये सब हमारे मोरबी कांड, हाँ मोरबी में ये हमारा हादसा हुआ था, बिल्कुल सही है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछेगा, गलती मत करना। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह है। <laughs> अगला क्वेश्चन आपको बताना कि एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप पर हमारे जो इंटरमीडिएट ब्लास्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया उसका नाम क्या है? पृथ्वी है, अग्नि है, नाग है, आकाश है। अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था नवंबर वाले में, तो आपसे पूछा भी था। तो अग्नि थ्री, यहां पर देखिए जवाब भी आना शुरू हो गया, Agni three is right answer. यहां पर इजराइल के पूर्व प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने 120 सीटों के साथ जो यहां पर जीत हासिल की है। तो इजराइल की राजधानी क्या है? जेरूसलम है, तेल अवीव है, हाइफा है या गाजा स्ट्रिप है? तो यहां पर जेरूसलम जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, यह जनवरी का क्वेश्चन है। हमारे भारत के पहले intelligent chronic disease patient habit tracking system power MMP का एप्लीकेशन का उद्घाटन किसने किया है? ये पावर एमएमपी एक एप्लीकेशन है जो कि हमारे आ, बोल सकते हैं क्रोनिक डिजीज के लिए बनाई गई है। तो इसका उद्घाटन ऑब्वियस सी बात है हमारे देश के नितिन गडकरी जी ने किया है, क्योंकि यहाँ पर हमारे स्वास्थ्य मिनिस्टर है नहीं। यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का नौवां संस्करण बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट का जो फेस्टिवल का नाइन संस्करण है ये कहां पर हुआ था? शिलोंग, इम्फाल, गुवाहाटी, ईटानगर। बात काफी पुरानी है लेकिन बहुत दूर तक जाएगी। तो यहां पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए, ये हमारा गुवाहाटी के नाम से जाना जाता है। नॉर्थ ईस्ट जो फेस्टिवल है उसका नौवां संस्करण गुवाहाटी में आपको देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट है। रमन प्रभाव को चिन्हित करने के लिए किस दिन को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो फरवरी में भी यह हमारा सेलिब्रेट हुआ। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब होता है? जिस दिन हमारे सीवी रमन जी को 1930 में नोबेल प्राइज की घोषणा की गई, 28 फरवरी को यहां पर देखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हमारे मास्को में आयोजित वास्को वुशु स्टार चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो वुशु एक तरीके का मार्शल आर्ट की तरीके टूर्नामेंट होता है और यहां पर इंडिया के किसने फरवरी में स्वर्ण पदक जीता था? तो यहां पर देखेंगे तो सही उत्तर क्या होना चाहिए? कई लोग दीपिका पल्लीकल की तरफ जा रहे हैं, तो सही जवाब होना चाहिए यहां पर हमारे सादिया तारिक के ऊपर टिक करेंगे। ये अपने आप में एक हिस्टोरिकल मूवमेंट था, वुशु में पहली बार हम ये टूर्नामेंट लाए। दीपिका पल्लीकल जो है ये कार्तिक, दिनेश कार्तिक की वाइफ और ये स्क्वैश की खिलाड़ी हैं।
अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। हमारे यहाँ पर केंद्र शासित राज्यों ने कौन है जो कि हमारे एक्सपोर्ट प्रिपरेशन इंडेक्स में टॉप पे है? तो गुजरात है, गुजरात नंबर एक पर है। लेकिन ये रिपोर्ट कौन बनाता है? एक्सपोर्ट प्रिपरेशन इंडेक्स की जो हमारी रिपोर्ट है ये कौन बनाता है? जरा सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे। <clears throat> तो यहाँ पे जनता बोली है सर नीति आयोग के द्वारा ये हमारा बनाया जाता है। तो नीति आयोग में परिवर्तन देखने को मिला, इसके वाइस चेयरमैन भी परिवर्तित हो गए और इसके सीईओ में भी परिवर्तन देखने को मिला। तो वाइस चेयरमैन का नाम क्या है? तो वाइस चेयरमैन का नाम डॉक्टर सुमन बेरी है। डॉक्टर सुमन बेरी जो है ये वाइस चेयरमैन है, जबकि अगर हम सीईओ की बात करेंगे तो परमेश्वरन अय्यर जो है वो सीईओ के तौर पर जाने जाते हैं। तो दोनों बातें हमको याद रखनी है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, कैसी के हमारे गैर स्वतंत्र जो नॉन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है वो कौन बनाए गए? सुभाष कुमार है, अलका मित्तल है, नरेश कारिया है या शशि शंकर है? सर का क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि सर हमारे कैसी के जो हमारे नॉन नॉन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है वो कौन है। जल्दी से दोस्तों अब आप लोगों को एक छोटे से टारगेट देते हैं यार, आप लोगों को बोलना पड़ता है, ये अच्छा नहीं लगता है कि मेरे को ये बोलना पड़े। 250 प्लस जल्दी से करते। तो दोस्तों कैसी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे आप आईआरसीटीसी के जरिए टिकट बुक कर सकते हैं, है ना। ये हमारे नरेश कारिया जी को इसका चेयरमैन बनाया गया है। तो रेलवे ने आईआरसी कैसी के साथ टाई अप किया है फॉर हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म को लिए। अगला क्वेश्चन है, सेमीकॉन इंडिया के हमारे समारोह का उद्घाटन किसने किया? राष्ट्रपति उस समय के रामनाथ कोविंद, राजनाथ सिंह, हमारे नरेंद्र मोदी या पीयूष गोयल जी। सेमीकॉन इंडिया का शुभारंभ किसने किया? यहां पे जनता बोली है सर नरेंद्र मोदी जी ने हमारे सेमीकॉन इंडिया का जो है वो शुभारंभ किया हुआ था। टाटा सन्स ने इनमें से एयर इंडिया के साथ और किसको मिलाने की घोषणा की? टाटा सन्स ने इनमें से किसके साथ एयर इंडिया को मिलाने की घोषणा की है कि अब ये भी एयर इंडिया के साथ मिला दी जाएगी? एयर एशिया है, मलेशिया एयरलाइंस है, थाई एयरलाइंस है या एयर एशिया फिलीपींस है? बहुत बढ़िया तरीके से जनता ने जवाब देना शुरू किया है कि सर सही जवाब होना चाहिए एयर एशिया। टाटा सन्स ने इसको एयर इंडिया के साथ मिला दिया और फिर विस्तारा को भी मिला दिया। तो काफी ज्यादा एक्विजिशन और यहां पर कोलोब्रेशन देखने को मिल रहा है। तो Air India, Air Asia and अब विस्तारा भी इसका हिस्सा बन गई। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सार्स कोविड शायद काफी दिनों से चर्चा में आए, तो सार्स कोविड पर हमारे ह्यूमन रिस्पायरेटरी पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस पर रिसर्च कौन कर रहा है? आईआईटी खड़गपुर है, धनबाद है, दिल्ली है या मुंबई है? तो हमारे सार्स का फुल फॉर्म सभी को पता है ना, पूछा जा सकता है। हमारे severe acute respiratory syndrome corona virus, यहां पर आईआईटी दिल्ली जो है इसके ऊपर हमारा रिसर्च कर रहा है। बंगलुरु में हमारे अचीवर्स ऑफ बेंगलुरु पुरस्कार जो है वो पुरस्कार प्रदान किया गया किसको? हमारे अचीवर्स ऑफ बेंगलुरु के पुरस्कार किसको दिया गया है? हमारे विश्व करियप्पा बीएस बीएस हैं, यहाँ पे अदिसीर वी के दुबास हैं, अमर मित्रा हैं या डॉक्टर ए गोपाल कृष्णन हैं। <clears throat> तो यहां पर हमारे अचीवर्स ऑफ बेंगलुरु का पुरस्कार जो है वो विश्व करियप्पा बीएस को दिया गया है। सही जवाब हमारा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे यहां पर सोलर पावर सिस्टम से है। टाटा ने भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा की शुरुआत कहां पर की? यह हमारे केरला में है, तमिलनाडु में, गुजरात में या मध्य प्रदेश में? जून में हमारे सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट की शुरुआत कहां पर की गई है? तो यहां पर जनता बोली है सर केरल होना चाहिए। केरल में यहां पे अगर आपने टिक किया तो आपको नंबर मिलेगा। टाटा ने इसकी शुरुआत की। फिर ये हमारे तेलंगाना में आपने देखा कि अगस्त में वापस से एक और इससे भी बड़ी परियोजना शुरू की गई रामागुंडम में, रामागुंडम में। लेकिन अब हमारा सबका रिकॉर्ड तोड़ रहा है मध्य प्रदेश का खांडवा। 2023 में पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर प्लांट मध्य प्रदेश में शुरू होगी 2023 में। तो अभी कहां पर है? रामागुंडम में। अगला क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय संगठन दिवस के रूप में वर्गीकृत करने की मंजूरी किसने दी? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जिन्होंने यहां पर हमारे ये नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 29 जुलाई को किस स्थान पर नरेंद्र मोदी जी ने अंतरराष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण का मुख्यालय की आधारशिला रखी? IFSCA जो है headquarter of international financial services centre का हेडक्वार्टर कहां पे है? गांधीनगर, मुंबई, ग्रेटर नोएडा, भोपाल। <laughs> यहाँ पे अंता बोल रही है सर हमारा IFCA फुल फॉर्म क्या देखिए, international financial services centre authority, ये हमारा गांधीनगर में देखने को मिलेगा। तो गांधीनगर मतलब ऑप्शन नंबर एक के ऊपर आप टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम, हमारे यहाँ पर पुनरुत्थान वितरण योजना जो हमारे 21-22 में पांच वर्षों के लिए आगे बढ़ाई गई है, इसमें कितने लाख रुपए खर्चा किया जा रहा है? एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, आगे करोड़ रुपए है। तो पुनरुत्थान जो हमारे अलग अलग जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं उनको वापस से रिवैम्प करना, ये इस स्कीम का मुख्य लक्ष्य है और इसके लिए तीन लाख करोड़ रुपए जो है वो खर्चे किए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, हमारे कर्नाटक के में स्थित एम्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स ने किस आईआईटी के साथ साझेदारी की है for smart boxer? Smart boxer एक स्कीम को चालू किया है हमारे किस आईआईटी ने इस इंस्टीट्यूट के साथ? तो यहाँ पे अंता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास ने इसके साथ टाई अप किया हुआ है। <clears throat> हमारे यहाँ पर एक हम पुरस्कार की बात करते हैं, लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया सो, आ, कुमार सानू, शैलेंद्र सिंह और आनंद मिलन। आपको बताना कि कुमार सानू को किस वर्ष के लिए यह पुरस्कार दिया गया है, कुमार सानू जो है वो कौन से वर्ष के लिए? तो यहां पर देखिए 2019, 20 और 21 के लिए पुरस्कार ये दिया गया और कुमार सानू जो है वो 2021 के लिए पुरस्कार जीते हैं। हमारे जो है वो शैलेंद्र सिंह 2019 के लिए, आनंद मिलन 2020 के लिए। तो ये पुरस्कार तीनों को दिया गया लता मंगेशकर का। नरेंद्र मोदी जी ने 1 अक्टूबर को 5G सर्विसेज की शुरुआत की। रिलायंस की 5G सर्विसेज के ब्रांड एम्बेसडर नरेंद्र मोदी जी बनकर के आए। आपको बताना है कि ये 5G सर्विसेज कहां पर शुरू की गई हैं।
तो यहां पर जनता बोली है सर नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में हमारे 5G services की शुरुआत की गई। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन स्पोर्ट्स से है। हमारे जो हॉकी का जूनियर वर्ल्ड कप है, सुल्तान जोहर कप के नाम से जाना जाता है, ये हमारे फाइनल मैच कहां पर आयोजित हुआ? भारत ने इसको जीता है, इंडिया ने इसको जीता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैच का आयोजन कहां पर हुआ था? यहां पे जनता बोलेगी सर मलेशिया में जो है इस मैच का आयोजन हुआ और इसको इंडिया ने जीता था। टाई अप हमारे बोल सकते हैं जो टाई हो गया था तो लास्ट में हमारा पेनाल्टी शूट से हुआ था। इकोनॉमिक हमारे टाइम्स इंस्पायरिंग लीडर अवार्ड से सम्मानित व्यक्ति कौन है? टाइम्स इकोनॉमिक इंस्पायरिंग लीडर्स के सम्मानित सचिन सिंह है, रवि जिंदल है, आदित्य बजाज है या एपी श्रीधर है। क्या होना चाहिए दोस्तों सही उत्तर? तो यहां पर सारे स्टूडेंट यहां पर बोले हैं sir economic times inspiring leader का अवार्ड जो है वो एपी श्रीधर को दिया गया है। एपी श्रीधर के ऊपर आप टिक करके नंबर ले सकते हैं। यहां पर आपको बताना है कि सीआरपीएफ के निदेशक के तौर पर कौन चुने गए? डॉक्टर सुजोय लाल थानसम है, कुलदीप सिंह है, डॉक्टर एपी महेश्वरी है या राकेश अस्थाना है। <clears throat> तो यहां पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए हमारे जो है वो डॉक्टर सुजोय लाल थानसन। यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, जनवरी 2022 में किताब को लॉन्च किया गया, भारत के गुमनाम नायिकाओं का एक सचित्र पुस्तक का विमोचन किया गया। वो आपको बताना है कि कि, किसने विमोचन किया है। मीनाक्षी लेखी है, स्मृति ईरानी है, निर्मला सीतारमन है या रेणुका सिंह है। तो याद रखिएगा हमारे यहाँ पर जो वुमेन्स हैं उनके लिए किताब ये लॉन्च की गई और इस किताब को लॉन्च किया है मीनाक्षी लेखी जी ने। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट जाती है, भोपाल से इस किताब को लॉन्च किया गया था। दोस्तों चाइना एक अलग तरीके का एक्सपेरिमेंट करना चाहता था अपने देश में। चाइना ने जो है वो आर्टिफिशियल सन को 126 मिलियन फॉरेनहाइट के टेम्परेचर पर लगभग 1556 सेकंड तक चलाया। अगर आप इसको देखेंगे तो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है, इतने समय तक एक मतलब आर्टिफिशियल सन बना दिया इन्होंने। और ये जो कॉन्सेप्ट है इन्होंने 17 मिनट तक चलाया था, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। दोस्तों जो सूर्य है उसमें हमारे जो एनर्जी है वो कैसे बनती है, सभी को पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन के दो मले बड़े मॉलिक्यूल्स आपस में मिलते हैं और हीलियम का एक मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इसको न्यूक्लियर फ्यूजन के नाम से जानते हैं, हिंदी में नाभिकीय संलयन बोलते हैं और इसी पे सूर्य में एनर्जी बनती है। और ये हमारे चाइना इसका करने का कोशिश कर रहा है। <clears throat> 27 फरवरी को इनमें से कौन सा भारतीय नौसेना का जहाज विशाखापट्टनम में अपने औपचारिक रूप से भारत में शामिल कर लिया गया? 27 तारीख को हमारे भारतीय सेना में कौन से जहाज को शामिल किया गया है? विशाखापट्टनम है, करंज है, दिल्ली है या भोपाल है? तो आपने देखा होगा कि भैया यहाँ पे हमारे यहाँ पर एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि पहला इंडिया का पहला ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि हमारे किसको अपने इंडिया में बनाया गया है, जिसका नाम है विक्रांत। कोचिन शिपयार्ड में इसको शामिल किया गया था। विक्रांत जो है वो कोचिन शिपयार्ड में इसको शामिल किया गया था। तो हमारे विशाखापट्टनम में पूछा जा रहा है तो आईएनएस विशाखापट्टनम आप यहां पर टिक करके आएंगे। अगला क्वेश्चन है, Singapore weight lifting international tournament में कितने मेडल हमने जीते हैं? फरवरी में सिंगापुर वेट लिफ्टिंग जो टूर्नामेंट था उसमें कितने मेडल जीते? चार हैं, छह हैं, आठ हैं या दस हैं? क्या होना चाहिए सही जवाब? <clears throat> यहां पर हमारे सिंगापुर वेट लिफ्टिंग जो हमारा टूर्नामेंट था उसमें हमने कितने मेडल जीते हैं? तो यहां पर जनता सही जवाब हो जाएगा, यहां पर आठ मेडल जो है हमने जीते हैं, तो आठ के ऊपर आप टिक कर सकते हैं, सही जवाब हो जाएगा। इनमें से 23 मार्च 2022 को कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल में हमारे जो है विलोपली भारत गैलरी का उद्घाटन किसने किया है? विक्टोरिया मेमोरियल में हमारे विलोपली भारत गैलरी, जिसमें भारत के जो महान नायक हैं उन सबके चित्र आपको देखने को मिलेंगे। तो कोलकाता में इसका इनॉग्रेशन हुआ और इसका उद्घाटन किया था नरेंद्र मोदी जी ने खुद। तो बिलोपली भारत गैलरी, जहां पर भारत के सूरवीरों की आपको फोटो, सूरवीरों की वीर गाथाएं देखने को मिलेंगी भारत में। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए कोच के रूप में किसको आप देखेंगे? मार्च और 22 में अफगानिस्तान के क्रिकेट बोर्ड ने एक नया एक्सपेरिमेंट किया और इंग्लैंड के नए कोच यहां पर बनाए गए, ग्रैहम थोपर इंग्लैंड के, जो अफगानिस्तान के कोच बने। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहां पर किस सुरंग को इंडियन बिल्डिंग कॉन्फ्रेंस ने बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का अवार्ड दिया? अप्रैल 2022, बहुत बातें की हम लोगों ने इस साल इस सुरंग के ऊपर। 9.02 किलोमीटर हमारे किसको, हमारे <clears throat> मनाली को लेह से कनेक्ट करने वाली 9.02 किलोमीटर बीआरओ ने इसको बनाया है और एक तरीके से ये इम्पॉसिबल दिखने वाला काम अटल सुरंग के रूप में जाना जाता है। तो अटल सुरंग जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है, तीन नंबर इज राइट आंसर. आपको बताना है कि इनमें से किस देश ने उन सभी देशों को सूची में रखा है जहां पर हमारे जो इंटेलेक्चुअल जो संपदा है उसकी निगरानी रखनी चाहिए। अमेरिका ने किसको यहां पर बोला कि भैया ये दो कंट्रीज हैं जिनके ऊपर आपको निगरानी रखनी चाहिए, तो अमेरिका किसको बोलेगा? तो अमेरिका का जो है ना चाइना के साथ और रसिया के साथ 36 का आंकड़ा है, सिंपल सी बात है। तो इन्हीं दोनों को बोलेगा भैया इनके ऊपर निगरानी रखो, सिंपल सी। तो चाइना और रसिया सही जवाब हो जाएगा। सत्रहवें मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में doctor V Shantaram life time achievement award किसको दिया गया? तो सत्रहवां international film festival Mumbai film festival कहां पर हुआ? तो यह हमारे दादर के नेहरू ऑडिटोरियम में हुआ है और यहां पर संजीत नरवेरकर को यह अवार्ड दिया गया है। संजीत नरवेरकर को यह अवार्ड दिया गया है, doctor V Shantaram life time achievement award. याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नेहरू ऑडिटोरियम में हुआ था, याद रखिए। और यहां पर हमने जो जिस देश को इंडियन फिल्म फ्रेंडली देश घोषित किया है वो बांग्लादेश है। तो ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में चिपक सकता है। अगला क्वेश्चन एक स्कीम से है। यहां पर स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी हेल्थ गेन शुरुआत किसने की है? तो हेल्थ गेन पॉलिसी की शुरुआत करने वाली इंश्योरेंस कंपनी का नाम क्या है? तो याद रखना है Reliance general insurance company. Reliance ही आजकल ज्यादातर चीजें लॉन्च कर रहा है। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। <laughs> दो पश्चिमी राष्ट्र, एक का नाम है टोगो और दूसरे का नाम आपको बताना है जो कॉमनवेल्थ कंट्री में शामिल हुए हैं। खुल करके जवाब दीजिए। यहां पर दो हमारे जो पश्चिमी राष्ट्र हैं जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज में शामिल हुए, एक तो है टोगो, दूसरा कौन सा है? यहां पे जनता बोली है सर दूसरा है गैबन। गैबन की तरफ जितने लोग जा रहे हैं, टोगो और गैबन ये दोनों कंट्रीज कॉमनवेल्थ में शामिल हो चुके हैं और इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट भी किया था। ये गेम्स कहां पर हुए थे? ये गेम्स हमारे बर्मिंघम में आपको शानदार तरीके से हुए थे, बर्मिंघम में। दोस्तों यहां पे हमारे जो है <coughs> बर्मिंघम में हमारे इंडिया का रैंक चौथा था। हमने टोटल इकसठ मेडल जीते थे, बाईस जिसमें से गोल्ड थे। हमने बहुत बढ़िया तरीके से प्रदर्शन किया, चौथे नंबर पे हम लोग यहां पर आए थे और ऑस्ट्रेलिया नंबर एक पर था। अमेरिका में कांग्रेस सीट के लिए डेमोक्रेटिक प्राइमरी जो है वो किसने जीता है? तो इंडिया की, इंडिया के, इसलिए यहां पर करंट अफेयर्स में who has won the democratic primary for the Congress seat in US? Ro Khanna है, आरिफ अली खान है, राजा कृष्णमूर्ति या विशाल अमीन है। यहां पे जनता सही जवाब था राजा कृष्णमूर्ति को डेमोक्रेटिक प्राइमरी के तौर पर कांग्रेस अमेरिका ने जिताया हुआ है। सेमीकंडक्टर पर नीति बनाने वाला पहला राज्य, सेमीकंडक्टर पर अपनी नीति बनाने वाला पहला राज्य कौन सा है? गुजरात है, मध्य प्रदेश है, उड़ीसा या असम है। देखिए कितने लोग सही करने वाले हैं। <laughs> कौन लिख रहा है सर? ए राजा जी। अच्छा ए राजा जी नहीं, राजा कृष्णमूर्ति। अच्छा हम सोचे कि ए राजा जी लिख रहे हो तुम लोग। तो Gujarat is right answer. Gujarat यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं सही जवाब हो जाएगा। भूपेन्द्र भाई पटेल जो है वो यहाँ पर फिर से मुख्यमंत्री बन रहे हैं, बहुत खुश नजर आ रहे थे, अरे भैया गर्दा उड़ा दिए, है ना। तो यहाँ पर देखेंगे सेमीकंडक्टर नीति की शुरुआत करने वाला गुजरात जो है वो पहला स्टेट बना। स्वेज नहर पर अपने ग्रीन हाइड्रोजन फैक्ट्री निर्माण करने के लिए किसने टाई अप किया हुआ है? कौन यहां पर एमओयू साइन किया हुआ है? यहां पर इजिप्ट के साथ किस कंपनी ने टाई अप किया है स्वेज नहर पर पहला हाइड्रोजन फैक्ट्री बनाते हुए? एसएससी ने आज से दो साल पहले पूछा था फ्यूचर फ्यूल कौन सा है? फ्यूचर में ना हमारा जो है जिस फ्यूल का इस्तेमाल होने वाला है अगली शताब्दी में, उसका नाम है हमारा हाइड्रोजन। और रिन्यू पावर यहां पर आपको दिखाई देगी इजिप्ट के साथ टाई अप करते हुए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, 28 अगस्त को बेल्जियम ग्रांड प्रिक्स को किसने जीता है? दोस्तों कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, यहां पर हर जगह पर मैक्स वेस्टरपेन नहीं करके आ जाना है, याद करना है, इसीलिए आपको बार बार रिवीजन कराया जाता है।
अगला यहाँ पे जो सही जवाब हो जाएगा मैक्स वेस्टरपेन, बहुत बढ़िया तरीके से आपने एक नंबर टिक किया है, सही जवाब हो जाएगा। ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता ने अपने भाले को, जिसको उसने उन्हें उन्होंने ओलंपिक में इस्तेमाल किया था, 87.58 मीटर जो है जो फेंका था, उस भाले को कहां पर दान दे दिया? तो यहां पे जनता बोली है सर ये लुसाने में इसको दान दे दिया गया है। लुसाने जो कि स्विट्जरलैंड में आपको दिखाई देगा, यहां पर इन्होंने दान दे दिया है ये भाले को। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। टाइम पत्रिका के <clears throat> 100 उभरते नेताओं में भारत का एकमात्र जो नेता है, एकमात्र जो हमारा व्यक्ति है, उसका नाम क्या है? 100 उभरते मतलब अभी नौजवान है, उभर रहे हैं, हैं तो हर जगह भैया एक ही आदमी छा रहा है, अंबानी नहीं तो अडानी, अंबानी नहीं तो अडानी, भैया अंबानी नहीं तो अडानी। अब हमारी क्लास में थोड़ी ना तुम लोग आओगे, हैं, कितना ही बोल लो भैया आओ रिवीजन कराएंगे, मेहनत करेंगे तुम्हारे संग, नहीं हम कहाँ, नहीं हम तो भैया भेड़ चाल वाले, जहां पे भेड़ जाएंगे वहीं पीछे पीछे जाएंगे। अरे भैया पढ़ लो, क्वेश्चन यहीं से आते हैं। जो सीजीएल का एग्जाम दे के आए उनसे एक बार फीडबैक ले लेना, ठीक है, कि सर कहां से क्वेश्चन आते हैं। अब बताओ अभी 300 लड़के नहीं हुए, आधे घंटे का सेशन हो चुका है। बार बार बोले कि भैया शेयर करो, ये करो, फिर क्या होता है ना कि फिर डिमोटिवेशन आने लगता है कि छोड़ो यार क्लासेस नहीं कराते, इन लोगों को मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें थोड़ा सा आ, आ, हमें भी नहीं अच्छी लगती है बोलना बार बार, और आपको चीजें समझनी चाहिए। तो जल्दी से एक बार फिर से मैं फिर बोलूंगा, 300 के ऊपर लेके चलते आंकड़े को, तभी पढ़ाने में मजा आएगा मेरे को। जल्दी से 300 के ऊपर लेके चलो सारे जितने भी स्टूडेंट हैं। आकाश अंबानी जितने लोग यहां पर बोल रहे हैं सही जवाब हो जाएगा। टाइम्स पत्रिका में ये एकमात्र उभरते हुए यहाँ पे आकाश अंबानी करेक्ट आंसर है। जल्दी से, अब मैं बोलूंगा नहीं। <coughs> हमारे यहाँ पर जो नेशनल अवार्ड्स है ये हमारा दिया गया, राष्ट्रपति के द्वारा नेशनल अवार्ड्स दिए जाते हैं फिल्म के सेक्टर में, और 68 जो नेशनल अवार्ड है उसका वितरण हुआ। तो यहां पर अगर पूछेंगे सर्वश्रेष्ठ महिला कलाकार कौन सी है, एक्ट्रेस जिसको आप लोग अंग्रेजी में बोलते हैं, तो भैया देखिए एक मूवी आई थी सुराई पोतारू, जिसके लिए हमारे अपर्णा बाला मुरली को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड, सूर्या को बेस्ट एक्टर का अवार्ड, इनके साथ साथ अजय देवगन तान्हा जी के लिए अजय को यहां पर बेस्ट एक्टर दोनों को मिला हुआ था। बेस्ट पॉपुलर मूवी का अवार्ड जो है वो तान्हा जी को था, और बेस्ट मूवी अगर पूछेंगे तो वो अवार्ड जो है वो हमारे सोराई पोतारू को गया। तो सिक्सटी फिल्म अवार्ड यहां पर दिए गए। जबकि अगर हम लोग Dada Saheb Phalke life time achievement award की बात करेंगे तो दादा साहेब अवार्ड भी इसी के साथ ही दिए गए थे, और ये हमारे दिया गया आशा पारेख जी को, आशा पारेख जी को दिया गया। एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण। अगला क्वेश्चन है, हमारे पोलैंड ने अपना पहला संयंत्र बनाने के लिए अमेरिका के साथ टाई अप किया है, पोलैंड की कैपिटल बता दीजिए। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, पोलैंड की कैपिटल क्या है, जल्दी से। <clears throat> सारे स्टूडेंट यहां पर खुल करके बैटिंग करना है सभी को। पोलैंड की कैपिटल क्या है ये बताना है। यहाँ पे जनता ने बताना शुरू कर दिया है सर पोलैंड की कैपिटल जो है ये वॉर्सो के रूप में आप देख सकते हैं, वॉर्सो जो है वो पोलैंड की कैपिटल है। सिम्बैक्स एक्सरसाइज का कौन सा हमारा एडिशन हुआ? नाइन ट्वेंटी नाइन एडिशन हुआ। इसका आयोजन कहां पर हुआ है? सर्बिया, सऊदी अरब, सिंगापुर या स्वीडन। इसका आयोजन कहां पर हुआ है? यहां पर जनता ने बताना शुरू कर दिया है सर हमारा जो सिम्बैक्स एक्सरसाइज है इसका ये 29 संस्करण सिंगापुर में आयोजन किया गया, तो सिंगापुर में आप टिक कर सकते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। यहां पर प्रॉक्टर एंड गैम्बलर के पार्टनर के तौर पर आप किसका नाम टिक करेंगे? बजाज फाइनेंस है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, रिलायंस इंडस्ट्रीज है, मैट्रिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है। क्या होना चाहिए दोस्तों सही उत्तर? <clears throat> यहां भी जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए मैट्रिक्स इंडिया के ऊपर टिक करेंगे, सही जवाब हो जाएगा। शिल्प समागम 2022 का उद्घाटन किसने किया? शिल्प समागम जो है इसका उद्घाटन किसने किया? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार है, मनसुख मंडाविया है, अनुराग ठाकुर जी है या नितिन गडकरी है। तो यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो शिल्प समागम 2022 जो है इसका शुरुआत डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी ने नई दिल्ली में किया था। अगला क्वेश्चन यहां पर है हमारा जो बिल्कुल हमारे आ, बिल्कुल आ, हम लोग light advance light helicopter L H mark three की बात करेंगे तो हमने इंडिया ने किसके साथ टाई अप किया हुआ है? वियतनाम, फिलीपींस, इजिप्ट या मॉरिशस। यह हेलीकॉप्टर के लिए एचएल ने किस देश के साथ टाई अप किया कि भाई अब हम आपको अपने इंडिया के बने हुए हेलीकॉप्टर देंगे, चल गया तो तीर है, नहीं चला तो भैया इंजन से धुआं निकलेगा, फिर पायलट को कूदना पड़ता है। तो <laughs> इंडिया की जो टेक्नोलॉजी यही तो है, चल गया तो तीर, इतना चलेगा कि गर्दा उड़ा देगा, और नहीं चला तो भैया इंजन से धुआं निकलेगा, पायलट को कूदना पड़ता है। समझ रहे हो कि नहीं? तो ये एचएल ने बनाया है। टेक्नोलॉजी के ऊपर इंडिया बहुत काम कर रही है, खासतौर पर डिफेंस के एक्सपोर्ट सेक्टर को बढ़ाने के लिए काम किया जा रहा है। और फिलीपींस नहीं मॉरिशस के साथ हम ये टाई अप कर रहे हैं कि उसको हम ये देंगे। फिलीपींस को हम लोग ब्रह्मोस मिसाइल दे रहे हैं। फिलीपींस को क्या दे रहे हैं? ब्रह्मोस मिसाइल जो है ये फिलीपींस को, और हमारे जो है कौन से ए एल एच जो हमारे हेलीकॉप्टर है, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, ये दिए जा रहे हैं मॉरिशस को। बात समझ में आई कि नहीं? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ब्रह्मोस मिसाइल जो अभी फिलीपींस को हमने दिया है उसकी मिसाइल की गति कितनी है? 1.6 है, 2 है, 2.8 है या 3.4 है? <clears throat> तो दोस्तों ब्रह्मोस, तो ये मैक नंबर होता क्या है? तो Mach number is the comparison of any object with the speed of sound. Sound की स्पीड के साथ अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड का कंपेयर करते हैं तो उसको मैक नंबर बोलते हैं। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो हमारा जो मैक नंबर 2.8 होगा, जितने लोग यहां पर 2.8 बोल रहे हैं जवाब उनका सही है।
मैक्सिको के अल्कापुल्को में आयोजित मैक्सिकन ओपन का खिताब किसने जीता है? मैक्सिकन ओपन जो है ये फरवरी 2022 में किसने जीता है अल्कापुल्को में? चलिए तो यहां पर जनता बोले सर हम अगर यहां पर बात करेंगे तो ये हमारे जो चार खिलाड़ी हैं इनमें से इस बार का विंबलडन भी इन्होंने ही जीता है। विंबलडन को भी इन्होंने जीता नहीं है, मैं फ्रेंच ओपन को इन्होंने जीता है, सॉरी फ्रेंच ओपन को भी इस बार का इन्होंने जीता है, राफेल नडाल के ऊपर टिक करेंगे। ऑस्ट्रेलियन ओपन को भी इन्होंने ही जीता है और ये हमारे मैक्सिकन ओपन को भी इन्होंने ही जीता है। तो इस तरीके से ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और मैक्सिकन ओपन जीतने वाले राफेल नडाल हैं। नोवाक जोकोविच ने विंबलडन को जीता है, विंबलडन जो है वो नोवाक जोकोविच ने। <coughs> बुल्गारिया के सोफिया में स्टैंडजा मेमोरियल टूर्नामेंट 52 किलोग्राम में स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीतने वाले कौन है? स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल किसने जीता है? कहां पर? बुल्गारिया की कैपिटल सोफिया में जो हमारा स्टेंजा मेमोरियल टूर्नामेंट हो रहा है इसमें। <coughs> तो यहां पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, ये है निखत जहरीन। निखत जहरीन ने यहां पर गोल्ड मेडल जीता है। ये बॉक्सर हैं शानदार तरीके से, और कॉमनवेल्थ गेम्स के जो क्लोजिंग सेरेमनी थी उसमें शरत कमल के साथ, शरत कमल के साथ निखत जहरीन ने हमारी क्या किया था, फ्लैग बीरर थी, याद रखिएगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ब्रह्मोस मिसाइल के किस वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? सतह से सतह, सतह से हवा, हवा से हवा या सतह से समुद्र। क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया होगा कि ब्रह्मोस मिसाइल के किस संस्करण का यहां पर हमने अनावरण देखा। ठीक है, अगली बार से क्लासेस नहीं लूंगा, संडे को कोई रिवीजन क्लासेस नहीं कराऊंगा, चाहे आप लोग जो कर लीजिए अब, क्योंकि तुम लोगों ने यहां पर अभी मैंने बोला कि 300 प्लस होने चाहिए, नहीं किया, एक घंटे होने को आ गए। यहां पे जनता होना चाहिए surface to surface, surface to surface is right answer. Palwinder क्या होना चाहिए? Surface to surface missile is right answer. यहां पे अंडर 21 जो हमारे खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग है वो आपको बताना है। खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग अंडर 21 किसने जीती है? राजकरण हॉकी एकेडमी है, मध्य प्रदेश है, प्रीतम सिवाच है या हर हॉकी एकेडमी है? जल्दी बताइए। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे जो हॉकी टूर्नामेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार का जो हमारे यहाँ पर फिर से एक बार रिवीजन कराएंगे, हमारे जो डोमेस्टिक हॉकी टूर्नामेंट का जो सीनियर सीनियर वर्जन है, सीनियर जो मेंस वर्जन है, इसको किसने जीता? हरियाणा ने, हरियाणा ने इसको जीता है। अगर जूनियर मेंस वर्जन का अगर देखेंगे तो जूनियर मेंस का किसने जीता है? यूपी ने। अगर मैं यहाँ पर सीनियर जूनियर अगर पढ़ लिया हूं तो मेरे को अब यहाँ पर मेंस के बाद वुमेन भी पढ़ना पड़ेगा। सीनियर जो हमारा वुमेन टूर्नामेंट है ये किसने जीता है? तो सभी को याद रखना है ये जीता है उड़ीसा ने, उड़ीसा ने जीता है। जबकि अगर हम लोग यहाँ पर जूनियर की बात करेंगे तो जूनियर वुमेन टूर्नामेंट जो है ये हरियाणा ने जीता है, हरियाणा ने जीता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे हमने पूछा है कि अंडर 21 जो हमारा टूर्नामेंट था ये प्रीतम सिवाच हॉकी एकेडमी ने जीता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, यहां पर हमारे आ, बिल्कुल <laughs> एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने ये एक गगन, जिसका फुल फॉर्म है GPS aided geo augment navigation, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण कहां पर किया? पंजाब, राजस्थान, उड़ीसा या कर्नाटक? तो यहां पर अगर हम लोग देखेंगे तो इसका जो सफलतापूर्वक परीक्षण है ये किया गया राजस्थान में, राजस्थान में। तो यहां पे गगन का फुल फॉर्म हमसे एग्जाम में पूछ सकता है, जीपीएस एडेड जियो एग्मेंटेशन नेविगेशन, ये यहां पर पूछा जा सकता है दोस्तों। और अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं तो हमारे यहां पर पूछा गया था आकाश, जो हमारी <laughs> आकाश जो है वो एक नई एयरलाइंस कंपनी है, इसने अपनी उड़ान कहां से कहां भरी? आकाश जो हमारी एयरलाइंस कंपनी है इसकी उड़ान कहां से कहां तक थी? तो यहां पे अगर देखेंगे तो आकाश की उड़ान हमारे अहमदाबाद से, अहमदाबाद से अगर देखेंगे तो मुंबई के बीच में ये उड़ान भरी इसने, और ये हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है आकाश एयरलाइंस की उड़ान। दोस्तों यहां पर हम पशुओं के बीमार और घायल गायों के लिए एम्बुलेंस सेवा का उद्घाटन कर रहे हैं। ये हमारे कहां पर शुरू की गई? डिब्रूगढ़, गोलाघाट, बोइंगांव या जोराहाट है। तो सारे स्टूडेंट को यहां पर लग रहा है कि सर सही जवाब होना चाहिए, जो हमारे बीमार गाय हैं उनके लिए एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की गई डिब्रूगढ़ आसाम में। डिब्रूगढ़ आसाम, जितने लोग यहां पर एक नंबर बोल रहे हैं जवाब सही है। यहां पर हमारे कौन सी आईआईटी ने ये हमारे बोल सकते हैं कि ट्रैफिक कंट्रोल के लिए प्रोजेक्ट एयर की शुरुआत की। प्रोजेक्ट एयर एक क्या है, एक एल्गोरिथम है जिससे वो ट्रैफिक कंट्रोल बनाएंगे। तो ये हमारे किसने शुरू की है? <coughs> Project air traffic control, project air traffic control करने के लिए हमारे किसने, आईआईटी मद्रास ने शुरुआत की है। तो आईआईटी मद्रास के ऊपर टिक करिए। हाल में ही हमारे बुकर प्राइज जीतने वाला नोबेल कौन सा है? तो बुकर प्राइज जो है वो इंडिया की तरफ से जिसको मिला था 2021 के लिए, उसका नाम आपको बताना है। तो टॉम ऑफ सैंड, जिसका हमारा क्या होगा, रेत की समाधि या रेत समाधि, जितने लोग बोलेंगे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लेकिन हमारे 2022 में जो बुकर प्राइज मिला वो किसको मिला है? वो करुणा तिलक जी को मिला हुआ है। करुणा तिलक जी बुकर प्राइज जीतने वाले 2022 के हैं और इनकी किताब का नाम था the seven moons of Mali. The seven moons of Mali जो है ये किताब का नाम था जिसने 2022 में जीता है और ये श्रीलंका के शानदार व्यक्ति हैं, श्रीलंका के शानदार व्यक्ति हैं। महान हॉकी खिलाड़ी जिन्होंने ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन किया, जिनका 27 जून को निधन हो गया, उनका नाम आपको बताना है जल्दी से। अजीत पाल सिंह है, शंकर लक्ष्मण है, बलबीर सिंह दोझांग है या बजविंदर सिंह है। तो यहां पर जनता बोल रहा है सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग यहां पर बोलेंगे सर बरिंदर सिंह, जिनका यहां पर निधन हुआ, ये ओलंपिक के शानदार खिलाड़ी थे, हॉकी टीम के कप्तान भी रह चुके हैं, जिनका निधन हुआ। तो पूछेगा बरिंदर सिंह किस गेम से संबंधित है, तो ये हमारे हॉकी के हैं। फर्नांडो मार्कोस जूनियर किस देश के राष्ट्रपति बनाए गए हैं? फर्नांडो मार्कोस जूनियर ये कौन से देश के राष्ट्रपति बनाए गए? इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्रूनी या फिलीपींस? तो मैंने इनका चेहरा दिखाया था और इनके चेहरे पे मैंने व्यंग भी किया था कि बड़े उदास से थे, ऐसा लग रहा है कि जबरदस्ती इनको बना दिया गया था। तो फिलीपींस जहां की कैपिटल मनीला है और यहां पर हमारा एक बैंक का हेडक्वार्टर भी है, एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा, जो कि हमारे उन्नीस में बनाया गया था, ठीक है। फिलीपींस में आपको देखने को मिलेगा और यहीं पर हमने ब्रह्मोस मिसाइल भी सप्लाई की है। अगला क्वेश्चन है, हमारे यहां पर 2021-22 में सबसे बड़ा एफडीआई देने वाला देश कौन बना है? सबसे ज्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमको यहीं से मिला है, अमेरिका से भी ज्यादा। तो दोस्तों है एशिया का सबसे छोटा कंट्री, सबसे छोटा कंट्री है पूरे एशिया का, नाम है सिंगापुर, और यहीं से हमको सबसे ज्यादा एफडीआई मिला है। तो सिंगापुर के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। सबसे ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट सिंगापुर से मिला है। जुलाई 2022 में हमारे किस राज्य ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना के पहले चरण को 1500 से भी ज्यादा स्कूलों में शुरू कर दिया? कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु है या तेलंगाना है? 1500 से भी ज्यादा स्कूल जो है वो हमारे शुरू कर दिए गए। तो भैया ये देखिए, सरकारी स्कूलों में एक रुचि बनी रहे बच्चों की, क्योंकि बहुत ही अब सरकारी स्कूल में जो है ना, वो पहले क्या होता था कि एडमिशन होने के लिए टेस्ट होते थे, बहुत सारी जो है वो बातें हुआ करती थी, लेकिन अब क्या है, सरकारी स्कूलों की जो हमारी पद्धति है वो बहुत खराब हो गई। तो बच्चे आते क्यों हैं? खाना खाने, नाश्ता खाने, दलिया खाने, इसीलिए बच्चों का अट्रैक्ट किया जाता है। तो यहां पे हम देखेंगे ये स्कीम की शुरुआत तमिलनाडु में की गई। दोस्तों यही वो राज्य है जहां पर सबसे पहले मिड डे मील को भी शुरू किया गया था। मिड डे मील भी सबसे पहले तमिलनाडु में आया था। मिड डे मील का कॉन्सेप्ट मैं पहले बता चुका हूं, आर्टिकल नंबर 47 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है हमारे पार्ट नंबर 4 में, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। <clears throat> यहां पर अगस्त में साढ़े नौ सौ विकेट पूरे करने वाला अंतरराष्ट्रीय तेज गेंदबाज कौन बन गया है? साढ़े नौ सौ विकेट, पहला ऐसा तेज तेज गेंदबाज है जिसने साढ़े नौ सौ विकेट ले डाले अपने पूरे कैरियर में। अभी तक सिर्फ स्पिनर ही कर रहे थे ऐसा, भाई स्पिनर कर रहे थे सारे, चाहे वो सेन वॉर्न हो, मुरलीधरन हो, सेन वॉर्न हो, अनिल कुंबले हो, ये सब हमारे क्या स्पिनर है। लेकिन यहां पर जिमी एंडरसन, जिन्होंने इंग्लैंड के सबसे ज्यादा हमारे तेज गेंदबाज जिन्होंने विकेट लिए हैं, वो यहां पर दिखाई देंगे। साढ़े नौ सौ विकेट इन्होंने सारे फॉर्मेट मिलाकर ले डाले। रॉयल नेवी का युद्धपोत 28 अगस्त को क्षतिग्रस्त हो गया था, ये कौन सा था? तो यह हमारे रॉयल नेवी का एयर एयर हमारा जो क्षतिग्रस्त हो गया तो उसका नाम क्या है? क्वींस एलिजाबेथ है, डिफेंडर है, प्रिंस ऑफ वेसल्स है, या हमारे एच एम एम वॉरियर है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा H M S Prince Wales, ये हमारे यूनाइटेड किंगडम का है जो हमारा। दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अडानी ग्रीन्स लिमिटेड ने 29 सितंबर को किस स्थान पर दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र चालू कर दिया? यह सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र है जो कि अडानी के द्वारा चालू किया जा रहा है। जैसलमेर है, गांधीनगर है, जयपुर है या जोधपुर है? तो यहां पर जनता बोल रही है सर ये जो है ये हमको जैसलमेर में देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा का संयंत्र है जो कि हमारे राजस्थान के जैसलमेर में अडानी ने शुरू किया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चाहते हैं, अफ्रीका के साथ रक्षा साझेदारी का विस्तार करने के तहत महाद्वीप में अपना पहला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास आयोजित किया है। इसमें कौन सा देश नहीं था? तीन देशों के बीच में ये एक्सरसाइज हुई, कौन सा देश जो है इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था?
तो सारे स्टूडेंट यहां पर बोले हैं सर साउथ अफ्रीका नहीं था। कौन कौन थे? तंजानिया, मोजाम्बिक एंड इंडिया, ये तीनों देशों ने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया था। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट जाएगा। तो हमने देखा था कि हमारे कई सारे जो जहाज है वो गैबन में, हमारे सेचल्स में अलग अलग जो हमारे बोल सकते हैं एक्सरसाइज हुए उसमें पार्टिसिपेट किए थे। अगला प्रश्न आपके सामने, 20 नवंबर को इंडोनेशिया के जकार्ता के कराटे सीरीज के स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय कौन बने? प्रणय शर्मा है, सबरी कार्तिक है, रणधीर सिंह है, निशु अहलावत है। क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए प्रणय शर्मा। प्रणय शर्मा के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। इंडोनेशिया में कराटे सीरीज में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। हमारे यहाँ पर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षर शिविर का आयोजन किसने किस कहां पर किया गया? लक्षद्वीप, केरल, गोवा या जम्मू एंड कश्मीर? यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, सही जवाब होना चाहिए Jammu and Kashmir, J and K, Jammu and Kashmir is right answer. यहाँ पे बारबाडोस के प्रधानमंत्री के तौर पर किसको चुना गया? मिया अमोर मोताली, पाउल माई विकेस हैं, लुइस एबिनेडर विलियम ब्लैक है। बारबाडोस के प्रधानमंत्री के तौर पर किसको चुना गया है? तो यहां पर अगर देखेंगे तो मिया अमोर मोताली ये बारबाडोस की प्रधानमंत्री चुनी गई थी, पहली प्रधानमंत्री थी जनवरी में जो महिला बनी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है बारबाडोस, जो कि हमारा एक ऐसा कैरेबियन आइलैंड्स में बसा हुआ कंट्री है हमारे कि नहीं। तो मिया अमोर मोताली के ऊपर टिक करना है। डेविड सोसाली जी का निधन हो गया, ये किसके अध्यक्ष थे? और उसके बाद से मेटसेला जो है वो इसके अध्यक्ष बना दी गई है ना। तो जनवरी 2022 में डेविड सोसाली जी का निधन हो गया, ये हमारे जिसके अध्यक्ष थी वो था हमारा यूरोपियन पार्लियामेंट, और उसके बाद से मेटसेला जो है वो महिला के तौर पर पहली अध्यक्षा बनी थी, सही है ना, यूरोपियन पार्लियामेंट। यूरोपियन यूनियन जो कि हमारा उन्नीस सौ तिरानवे में बना हुआ यूरोपियन कंट्रीज का संगठन है, जिसका हेडक्वार्टर ब्रसेल्स में आपको देखने को मिलेगा। ब्रसेल्स कहां पर है? तो ये बेल्जियम की कैपिटल है। यहां पर हमारे camel protection and development policy को किसने अपने बजट में शामिल किया? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या हरियाणा? किसने यहां पर कैमिल हमारे प्रोटेक्शन एंड डेवलपमेंट पॉलिसी को अपने बजट में शामिल किया? जल्दी से जवाब देना है सारे लोगों को। <laughs> तो राजस्थान ही होना चाहिए भैया। राजस्थान के हमारे सीएम साहब कौन है? तो अशोक गहलोत यहाँ के सीएम साहब हैं, याद रखिएगा। कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर साहब हैं, अशोक गहलोत। अगला प्रश्न आपके सामने, तीन साल की अवधि के लिए सेबी के नए अध्यक्ष के तौर पर आप किनका नाम टिक करेंगे? और ये टाइम्स की सबसे शक्तिशाली पर्सनालिटी के तौर पर भी जानी जाती है। हमने यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा है? हमने यहाँ पे प्रश्न पूछा है कि कौन है जो हमारे SEBI security exchange board of India के अध्यक्ष के तौर पे जानी जाती है। तो यहाँ पे जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए हमारे यहाँ पर जो माधवीपुरी बुच है, सही जवाब हो जाएगा Madhabi Puri Buch is right answer.
मेडलिन अल्बाइट्स महिला अमेरिकी का पहली अमेरिकी महिला जिनका कैंसर से निधन हुआ, ये किसमें पहली थी? अमेरिका में ये कौन से सेक्टर में पहली थी? ये हमारे हाउस माइनॉरिटी की पहली लीडर थी महिला के तौर पर, यूनाइटेड स्टेट्स की ये सीनेटर थी पहली, या ये शेल्टर पायलट थी, या ये सेक्रेटरीट ऑफ स्टेट की थी? पहली महिला के तौर पर ये किसमें अमेरिका में चुनी गई? मेडलिन एल्बाइट की बात कर रहे हैं जिनका निधन हो गया। तो सारे स्टूडेंट यहां पर बोले हैं सर सही जवाब होना चाहिए, यह हमारे सेक्रेटरीट ऑफ स्टेट की ये पहली मंत्री थी, विदेश मंत्री थी जिनका यहां पर निधन हुआ। तो यहां पर जितने लोग बोले हैं सर ऑप्शन नंबर हमारा होना चाहिए चार सही जवाब है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, <laughs> हमारे यहां पर जो मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड के तौर पर चुना गया है उसका नाम क्या है? Third eye of techno solution, Sai force है, पेलोरस है या पिरामिड साइबर है? इनमें से मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड का जो खिताब है वो आप किसको देना चाहेंगे? तो यहां पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। जितने लोग यहां पर जवाब दे रहे हैं कि सर सही उत्तर होना चाहिए हमारा ऑप्शन नंबर टू साई फोर्स की तरफ टिक करना है, सबसे ट्रस्टेड ब्रांड का खिताब इसने जीता है। यहां पर हमारा लॉगिज्म वायु ये किसके द्वारा आयोजित किया गया? हमारी एक लॉजिस्टिक सेमिनार है, किसने इसको शुरू किया होगा? लॉजिज्म वायु। तो मुझे लगता है यार नाम से ही पता चल रहा है कि ये हमारे एयरफोर्स के द्वारा चालू किया गया है। एयरफोर्स डे हमारा आठ अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है। <clears throat> विवेक चौधरी जो है वो हमारे इस एयरफोर्स के प्रमुख के तौर पर जाने जाते हैं। एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में मनीलिया में सेना सेमीफाइनल में अपना दूसरा कांस्य पदक किसने जीता? तो भैया यहां पर अपने बैडमिंटन टूर्नामेंट, बैडमिंटन का जो खिताब है उसको बढ़ाती हुई दिखाई दे रही हैं, बैडमिंटन में शानदार परफॉर्मेंस करती हुई दिखाई दे रही हैं। उनका नाम है पीवी सिंधु। चाहे वो ओलंपिक हो, कॉमनवेल्थ गेम्स हो, या हमारे एशियन टूर्नामेंट हो, या डोमेस्टिक टूर्नामेंट हो, पीवी सिंधु की जो दूती है वो हर जगह बोल रही है। तो पीवी सिंधु एकमात्र ऐसी फीमेल जिन्होंने दो ओलंपिक मेडल जीते हैं इंडिया के लिए, वो यही है। National asset reconstruction company NARCL MD और सीईओ के तौर पर किसको चुना गया है? हमारे जो आ, बोल सकते हैं कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है, इसके एमडी और सीईओ कौन बनाए गए हैं? साई कृपा सुरेश है, अदिति भंडारी है, रमेश कुमार है या नटराजन सुंदरन है? बताइए क्या होना चाहिए। यहां पर सही जवाब हो गया Nataraj Sundaran. Nataraj Sundaran is right answer. ये यहां पर चार नंबर इज राइट आंसर। यहां पर हमारा सबसे पहले India's biggest drone festival Bharat drone Mahotsav जो है इसकी शुरुआत कहां पर हुई है? भारत ड्रोन महोत्सव जो है इसकी शुरुआत कहां पर हुई है?
यहाँ भी जनता बोली है सर भारत ड्रोन महोत्सव की शुरुआत नई दिल्ली में, जितने लोग यहाँ पर नई दिल्ली बोल रहे हैं जवाब सही है, नई दिल्ली इज करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय तटरक्षक ने गुजरात के पोरबंदर में एक स्क्वाड्रन की स्थापना की, उसका नाम क्या रखा है, है ना? तो यहाँ पर हमारे हल्के एलसीएच को शामिल किया है, हमारे ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स हैं, एयर एम्बुलेंस है, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स है, क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे सही जवाब होना चाहिए यहाँ पर advance light helicopters ALH, advance light helicopters के ऊपर टिक करना है। प्रधानमंत्री जी ने यहाँ पर हमारे उद्यमी भारत प्रोग्राम को संबोधित किया। ये प्रोग्राम नई दिल्ली, चेन्नई, हैदराबाद, पुणे, ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा? नरेंद्र मोदी जी ने यहां पर उद्यमी भारत प्रोग्राम की शुरुआत की है, ये हमारे कहां पर शुरू किया गया है? New Delhi is right answer. New Delhi Udyami Bharat की शुरुआत नई दिल्ली में की गई है। हमारे यहाँ पर ओलंपिक का जो आ, बोल सकते हैं कि हमारा मस्कट है वो फ्रीजियन कैप है। फ्रीजियन कैप ओलंपिक का मस्कट बनाया गया। आपको बताना है कि हमारा जो ऑफिशियल सॉन्ग है वो कौन सा है। गेम वाइड ओपन है, हेल्प योर होप हाई है, मूव ऑन विथ गेम्स है, लेट्स मेक इट हैपन. आपको बताना है क्या होना चाहिए। यहाँ पे जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए गेम्स वाइड ओपन। जितने लोग यहाँ पर एक नंबर जवाब दे रहे हैं सही उत्तर हो जाएगा। तो गेम्स वाइड ओपन एक नंबर के ऊपर टिक करना है। पंजाब का खेल विभाग पंजाब खेल मेलों का आयोजित करा रहा है, इसमें कितने खेलों को शामिल किया गया? यहाँ पर पंजाब का जो खेल मेला है कितने खेलों को शामिल कर रहा है, 20, 25, 30 या 35? यहाँ पर जनता बोली है सर 30 ऐसे खेल है जिनको यहाँ पर पंजाब खेल मेला में शामिल किया गया। पंजाब के जो नए सीएम साहब हैं सभी को पता होगा, यहाँ के जो नए सीएम साहब हैं भगवंत मान है, भगवंत मान देखेंगे। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो चंडीगढ़ कैपिटल है, चंडीगढ़ को पंजाब में शामिल करने की डिमांड जो है वो पहले ही भगवंत मान जी कर चुके हैं कि पंजाब में चंडीगढ़ को शामिल किया जाए, शामिल कीजिए पंजाब में चंडीगढ़ को। अब दोस्तों हाइड्रोजन से ट्रेन जो चालू हो गई है, आपने देखा कि हाइड्रोजन से बसेस इंडिया में चला दी गई, जितेंद्र सिंह ने पुणे में इसका शुरुआत किया, लेकिन ट्रेन कहां पर चलाई गई है? तो सभी को पता है भैया अगर हम बस की बात कर रहे हैं तो बस चलाई गई, हमारी जो पहली बस है जो हाइड्रोजन से चली वह पुणे में चली, पुणे में चलाई गई। अब हमसे अगर पूछा गया पहली ट्रेन कहां पर चलाई गई, तो पहली ट्रेन जो है वो हाइड्रोजन से हमारी कहां पर चली, सभी को पता है वो जर्मनी में चली है। जर्मनी में फ्रांस की मदद से यह ट्रेन चलाई गई है, तो जर्मनी के ऊपर टिक करेंगे। हमारे यहां पर ओलंपिक के नए चुनाव होने तक अध्यक्ष कौन बने रहेंगे, और चुनाव भी हो गया। अब हमारे ओलंपिक, भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन जो 1927 में बनाया गया था, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है।
इसकी नई अध्यक्षा बनी है पीटी उषा, और ये इतिहास में पहली बार है कि किसी महिला को बनाया गया है। तो पयावली एक्सप्रेस के नाम से फेमस पीटी उषा अब ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, लेकिन पहले कौन थे? तो आदिल सुमीर वाला को टेम्परेरी बनाया गया था, तो परमानेंट कौन बन गई है? पीटी उषा। पयावली एक्सप्रेस के नाम से इनको जानते हैं, समझ जाओ कि नहीं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या है? 28 अक्टूबर को केंद्रीय ग्रामीण विकास राज्य मंत्री फगन सिंह कुलहस्ते को सरस फूड फेस्टिवल का उद्घाटन करने का मौका मिला। लखनऊ, हैदराबाद, नई दिल्ली, जयपुर। सरस फूड फेस्टिवल का उद्घाटन जो है वो किसने किया? लखनऊ, हैदराबाद, नई दिल्ली या जयपुर? तो यहाँ पे जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए सरस फूड फेस्टिवल जो है ये आपका नई दिल्ली में, यहाँ पर आप देखेंगे New Delhi, New Delhi is correct answer. सत्ताईसवां स्कॉप 27 का जो सम्मेलन है 6 से 18 नवंबर तक कौन से देश में आयोजित किया गया? लीबिया है, नाइजर है, इजिप्ट है या माली है? ठीक है, यहां पर आपका कॉप 27 जो बैठक है 6 से 18 नवंबर तक किस देश में आयोजित किया गया? तो यहाँ भी जनता बोली है सर इजिप्ट के ऊपर आप टिक करके नंबर ले सकते हैं, तो 6 से 18 नवंबर तक इजिप्ट में हमारे इसका आयोजन किया गया। भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी मानिका बत्रा 19 नवंबर को हमारे international tennis federation AATU Asian table tennis का टूर्नामेंट जीता। ये टूर्नामेंट कहां पर हुआ था? टोक्यो, बाली, मनीला, बैंकॉक। यहाँ पे अगर सही जवाब की बात करेंगे तो Bangkok is right answer, Bangkok यहाँ पर सही जवाब है। लक्ष्मी भंडार योजना कौन से राज्य के द्वारा शुरू की गई थी जिसको बेस्ट स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया? यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा West Bengal, West Bengal is correct answer. यहाँ पे हमारे आ, बिल्कुल वायुमंडल में आने वाली बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए एरो वेपन सिस्टम, जिसको हम लोग AWS के नाम से जानते हैं, एरो वेपन सिस्टम, इसकी शुरुआत किसने की? रसिया एंड इसराइल है, यहाँ पे इजराइल और अमेरिका है, रूस एंड चाइना है, या रसिया एंड इंडिया है। यहाँ पे सही जवाब क्या होना चाहिए? यहाँ पर है Israel and USA, Israel and USA is right answer, सही उत्तर हो जाएगा। मराठी लेखक अनिल अवचट का निधन हो गया, ये हमारे किसके हमारे संस्थापक थे? ये एक लेखक भी थे, सोशल वर्कर भी थे, ये किस चीज की शुरुआत किए थे इंडिया में? तो यहाँ पर इन्होंने मुक्तांगन पुनर्वास केंद्र, मुक्तांगन रिहेबिटेशन सेंटर की शुरुआत की। तीन नंबर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने किसानों को अपनी फसल का बीमा कराने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से शुरुआत की, वो क्या थी? मेरी पॉलिसी मेरा हेल्थ है, मेरी फसल मेरा हाथ है, मेरी फसल पॉलिसी है, या मेरी हाथ मेरी पॉलिसी। ये आप बताइए किस पहल की शुरुआत की गई। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मेरी पॉलिसी मेरा हाथ, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मेरी पॉलिसी मेरा हाथ के ऊपर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर एलआईसी में कितने परसेंट का डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आप में सहमति दी गई? टेन परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट या पच्चीस परसेंट?
तो यहाँ पर आपको जवाब देना है कि भारत ने भारतीय जीवन बीमा निगम के स्वचालित मार्ग में कितने प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में अनुमति दी। तो 20 परसेंट जो है एलआईसी का जो हमारा एफडीआई है वो आने वाला है, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो, तो 20 परसेंट एलआईसी का हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। और ये हमारे 1956 से काम करने वाली बॉडी है, 1956 से काम कर रही है। हमारे यहाँ पर जो इंश्योरेंस सेक्टर है, जैसे बैंकों को रेगुलेट करता है आरबीआई, बैंकों को कौन रेगुलेट करता है? Reserve bank of India. वैसे ही हमारे जो इंश्योरेंस सेक्टर है, इंश्योरेंस सेक्टर को रेगुलेट कौन करता है? वो रेगुलेट करता है आईआरडीए। आईआरडीए जो है वो रेगुलेट करता है और इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में आपको देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। हार्पर कॉलिन्स की the book of Bihari literature के लेखक कौन है? वहिनीवार हैं, आकाश कंसल हैं, सुभीरा प्रसाद हैं, अभय के हैं। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा अभय के। जितने लोग यहाँ पर अभय के बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। यहाँ पर बुक ऑफ बिहारी लिटरेचर के जो लेखक के तौर पर चुने गए अभय के हैं। लोकसभा के विधायक पारित किया गया जो दिल्ली के कितने नगर निगम को नगर निगम को एक कर देगा। एमसीडी के चुनाव हो गए और वहां पर जो है वो तुम्हारी आम आदमी जो पार्टी है वो धमाका भी कर गई। तो आपको बताना है कि कितने पहले अलग अलग एमसीडी थे जिनको एक कर दिया गया। अब भैया एक ही रहेगा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, तो पहले तीन थे, अब इनको तीनों को मिलाकर के एक कर दिया गया। अब पांच शहरों में डिजिटल कॉमर्स पायलट चरण के लिए नेटवर्क लॉन्च किया गया है, इसमें से कौन सा इसका हिस्सा नहीं है? हमारे यहाँ पर डिजिटल कॉमर्स जो है वो पांच अलग अलग शहरों में चलाया जा रहा है, कौन सा इस शहर इन लिस्ट में नहीं है? तो यहाँ पर जनता बोल रही है सही जवाब होना चाहिए मुंबई इसका हिस्सा नहीं है। दिल्ली, भोपाल, कोयम्बटूर, बंगलौर, ये दिल्ली एनसीआर इसका हिस्सा नहीं है। यहाँ पर हमारे जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हैं इसमें थ्री पोजीशन इवेंट के फाइनल में किसने स्वर्ण पदक हासिल किया? कौन है जिसने यहाँ पर 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन में, यहाँ पर तो हो जाएगा सरताज सिंह तिवाना। सरताज सिंह तिवाना जो है करेक्ट आंसर है। परम अनंत ने एक परम अनंत एक हमारा सुपर कंप्यूटर है जो 30 मई को किस आईआईटी के द्वारा कमीशन किया गया है? कानपुर, मद्रास, बंबई या गांधीनगर? किस आईआईटी ने परम अनंत को हमारे कमीशन किया है? तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, आहा सही जवाब होना चाहिए हमारा चार नंबर ऑप्शन, मतलब आईआईटी गांधीनगर। अगला प्रश्न आपके सामने है, इनमें से कृषि विज्ञान और प्रौद्योगिकी की श्रेणी में हमारा कौन सा अवार्ड हो गया? विद्यालक्ष्मी औद्योगिक समाशोधन विकास केंद्र इंडस्ट्रियल रिसर्च अवार्ड किसको दिया गया है? Adesir V K Dubas, doctor A Gopal Krishnan, Babita Singh या तरणी गोयल?
यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए doctor A Gopal Krishnan. A Gopal Krishnan is right answer. यहाँ पे एक जवाब होना आपको बताना है, आ, हमारे जो पोस्ट डाक कर्मयोगी, यूनियन मिनिस्टर ने डाक कर्मयोगी एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है, उनका नाम क्या है? तो देखो हमारे देश के जो रेल मिनिस्टर हैं, हमारे देश के जो कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं, हमारे देश के जो आईटी मिनिस्टर हैं, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी, सारा डिपार्टमेंट एक ही व्यक्ति के पास है, अश्विनी वैष्णव। तो जितना भी हमारा इनसे रिलेटेड, तो कम्युनिकेशन पोस्टल एक कम्युनिकेशन रिलेटेड है, तो अश्विनी वैष्णव के ऊपर टिक कर देंगे। अंबिका राव जी का जून 2022 में निधन हो गया। ये प्रसिद्ध क्या थी? चिकित्सक थी, अभिनेत्री थी, गायिका थी, बैडमिंटन खिलाड़ी थी। अंबिका राव जी का निधन हुआ, ये कौन थी? चिकित्सक थी, अभिनेत्री थी, गायिका थी, बैडमिंटन खिलाड़ी थी। यहां भी जनता बोली है सर ये एक जो है बैडमिंटन की शानदार खिलाड़ी थी अंबिका राव जी। यहां पर आप देख सकते हैं सही जवाब चार नंबर है। आईआईटी में भारतीय भाषा को बढ़ावा देने के लिए ए आई फोर भारत में नीले कड़ी केंद्र की शुरुआत किस आईआईटी ने की है? तो यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास ने इसकी शुरुआत की है, सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे अलेक्जेंडर स्टेडियम में हमारे राष्ट्रमंडल खेलों का बाईसवां संस्करण शुरू हुआ, ये कहां पर आयोजित हुआ? लिवरपूल है, मैनचेस्टर है, बर्मिंघम है या एडिनबर्ग है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ये हमारा बर्मिंघम में इस खेल की शुरुआत हुई, तो बर्मिंघम करेक्ट आंसर है, तीन नंबर सही जवाब है। भारत में किस दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में आप सेलिब्रेट करेंगे? भारत में कौन सा जो डे है वो राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में सेलिब्रेट होगा? उन्नीस, उनतीस, बीस या सत्ताईस? तो उनतीस अगस्त is right right answer. राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में उनतीस अगस्त में हमारा नेशनल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट होता है। यहाँ पर थाईलैंड के कुनालावुत विस्टर्डन को हरा करके दूसरा बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप किसने जीता? विक्टर एलेक्सन है, केंटो मोमोटा है, लिंडेन है या ली चोंग वेई है? तो यहाँ पर किसने यहाँ पर विस्टर्डसन को हरा करके अपना वर्ल्ड बैडमिंटन का जो टूर्नामेंट है उसको जीता। तो यहाँ पर Viktor Axelsen is right answer, Viktor Axelsen सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर सीबीआई के द्वारा हमारे यहाँ पर जो मादक पदार्थों को लेकर के एक जो हमारे जो ड्रग्स हैं उसको लेकर के कैसे उसके ट्रैफिकिंग को रोका जाए, एक मिशन की शुरुआत की गई और उस मिशन का क्या नाम रखा गया? तो यहाँ पर अगर ऑपरेशन गरुण की बात करेंगे तो ऑपरेशन गरुण सही उत्तर हो जाएगा। Operation Garud is right answer, सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, इनमें से कौन सा राज्य उनतीस सितंबर को छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों की हमारे मेजबानी कर रहा है? पंजाब, मेघालय, उड़ीसा या गुजरात?
यहाँ पर जब जनता अगर आप देखेंगे तो उनतीसवें हमारे 29 सितंबर को 36वें खेल की मेजबानी गुजरात के द्वारा की जा रही है, तो गुजरात जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। भारतीय वायुसेना ने फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल को जोधपुर वायु स्टेशन में किस एक्सरसाइज में भाग लेने के लिए प्रेरित किया? गरुण है, वरुण है, इंद्र है या संप्रीति है? यहाँ पे जनता बोली है सर गरुण होना चाहिए, गरुण एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने के लिए बोला। अगला प्रश्न आपके सामने, अर्बन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? यहाँ पर आपको जवाब देना है। <clears throat> यहाँ पे जनता बोली है सर सूर्य कुमार यादव अर्बन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर हैं। एक नवंबर को नरेंद्र मोदी जी ने मानगढ़ धाम में को राष्ट्रीय स्मारक घोषित करने की शुरुआत की। आपको बताना है ये कहां पर, राजस्थान, गुजरात, केरल या हरियाणा? यहाँ जनता बोली है सर राजस्थान में, राजस्थान की राजधानी जयपुर है जिसको पिंक सिटी बोलते हैं। कलराज मिश्र यहाँ के सीएम साहब है। पद्म विभूषण से सम्मानित आर नागा स्वामी जी का निधन 2022 में हो गया। आर नागा स्वामी क्या थे? संगीतकार थे, डर्मेटोलॉजिस्ट थे, न्यूरोलॉजिस्ट थे, एर्कोलॉजिस्ट थे। आपको पता ना कि आर नागा स्वामी जो है वो किससे संबंधित थे? तो सारे स्टूडेंट यहाँ पे जवाब दे रहे हैं सर आर नागा स्वामी हमारे एक बहुत बड़े हमारे एरोलॉजिस्ट थे, पुरातत्वविद थे। बीजिंग ओलंपिक में हमारे जो शीतकालीन बीजिंग ओलंपिक कहाँ पर हुए? हमारे जो विंटर ओलंपिक है ये चाइना में हुए। और यहाँ पे हमारे जो बीजिंग ओलंपिक के शेरपा बनाए गए, मतलब जो अध्यक्ष बनाए गए है ना, वो कौन थे? डॉक्टर आरिफ खान थे, मोहम्मद आरिफ खान थे, अपरजीत विंद्रा थे, रोहित ब्रजनाथ थे या जसपाल राणा थे? यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए। आप यहाँ पे मोहम्मद आरिफ खान के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं, सही जवाब। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है कि फरवरी 2022 में यूक्रेन में रूस के सैन्य अभियानों पर चर्चा करने के लिए महासभा के आपातकालीन सत्र की अध्यक्षता की गई किसने? तो जब हमारे यहाँ पर यूएन का स्पेशल सेशन बुलाया गया, जब यूक्रेन के ऊपर रसिया ने अटैक किया, तो उस समय कौन इसके अध्यक्ष के तौर पर चुने गए थे? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा जितने लोग बोल रहे हैं सर अब्दुल्ला साइद, अब्दुल्ला साइद के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हो, अब्दुल्ला साइद सही जवाब हो जाएगा। मार्च 2022 में अंतरिक्ष संगठन ने सौर मंडल के परे तारों के आसपास 5000 से अधिक ऐसे ग्रहों पिंडों की उपस्थिति की पुष्टि की थी, वो कौन था? चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन था, national aeronautic and space administration था, जापान हमारे यहाँ पर जो एरोस्पेस एजेंसी थी या इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन था जिसको इसरो के नाम से जानते हैं। यहाँ पे सही जवाब क्या होना चाहिए? तो बिल्कुल सही उत्तर है यहाँ पे नासा, नासा के ऊपर टिक करेंगे। इन्होंने हमारे इंडिया के हमारे जो सौर मंडल के आसपास 5000 से अधिक ग्रह हैं और हो सकता है उनमें से कई ऐसे ग्रह हैं जहां पे जीवन भी हो, उसकी पुष्टि की थी नासा ने।
गिलबर्ट एफ हेवेगो ये हमारे कौन से संगठन के नए अध्यक्ष के तौर पर चुने गए थे? आईएलओ है, यूनिसेफ है, यूनेस्को है या डब्ल्यूएचओ है? तो दोस्तों हम लोग कई बार इसके ऊपर बात कर चुके हैं कि भाई 1 मई 1919 को ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया, 1 मई 1919 को, और इसका हेडक्वार्टर आपको जिनेवा में देखने को मिलेगा। तो गाई राइडर, सात सालों से गाई राइडर का नाम हम लोग पढ़ते आ रहे थे, गाई राइडर जो है वो इसके प्रमुख थे, लेकिन अभी क्या हुआ, हमारे यहाँ पर परिवर्तन हुआ और आईएलओ के नए प्रमुख बन गए हमारे कौन, गिलबर्ट एफ हेबेगो। याद कर सकते हैं बहुत आसानी से, बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न आपके सामने, आइस हॉकी वर्ल्ड चैंपियनशिप की मेजबानी करने से प्रतिबंध कर दिया गया है, किसको? चाइना को, नॉर्थ कोरिया, रसिया या यूक्रेन। आइस हॉकी जो टूर्नामेंट है इसकी मेजबानी से किसको रोक दिया गया कि अब आप इसकी मेजबानी नहीं करेंगे? तो भैया क्या होगा, रसिया जो है वो सबके इस पर आंखों की किरकिरी बना हुआ है, कहा यूक्रेन के ऊपर उसने अटैक कर दिया, तो इसलिए उसके ऊपर जो है you Russia is right answer. देखो क्या होता है ना, कभी कभी हम अगर अगर हम किसी को अगर सही काम कर रहा हो तो उसको अगर हमें गलत ठहराना हो तो उसको हम उसके ऊपर आरोप लगाते जाते हैं, और अपने काम को अगर सही करना हो तो उसके ऊपर क्या करते हैं, उसको हम बताते हैं अरे यार ये देश जो था ईरान, इराक के ऊपर हमने अटैक किया है ना, ईरान के ऊपर प्रतिबंध लगाया, ये पूरी दुनिया के लिए खतरा था, यहाँ पर इतना ज्यादा केमिकल वीपन था कि अगर ये लीक हो जाता तो पूरा वर्ल्ड उड़ जाता है ना। तो अमेरिका ने इराक के ऊपर अटैक किया, सबने बोला कि मानववाद को बढ़ावा दे रहा है। तो बेटा वही चीज है कि हम अगर किसी भी चीज को सही प्रूफ कर दें तो दुनिया उसको सही मानने लगती है। अब इराक में कहाँ केमिकल वीपन मिला, कहीं मिला क्या केमिकल वीपन? इतनी देर खोजबीन जारी है, है ना, सद्दाम हुसैन को फांसी भी दे दी गई है ना, कई सारी चीजें हो गई, लेकिन वहां पे कुछ ना मिला। और अब रसिया जो है यूक्रेन के ऊपर, अगर यूक्रेन उसके लिए खतरा बन रहा था, उसके आसपास जो है वो ऐसा माहौल क्रिएट कर रहा था जो रसिया को सूट नहीं कर रहा था, बार बार वो उसको क्या कर रहा था, चेतावनी दे रहा था। ऐसा नहीं कि रसिया ने अचानक से अटैक कर दिया, वो 2014 से बार बार रसिया यूक्रेन को बोल रहा था भाई मान जाओ चचा, मान जाओ चचा, मान जाओ चचा, लेकिन चचा मान ही नहीं रहे थे, तो यू रसिया ने अटैक कर दिया। अब पाकिस्तान को देखो, अब पाकिस्तान बहुत बढ़िया काम कर रहा है। अब पाकिस्तान के ऊपर अगर इंडिया अटैक कर दे, क्योंकि अब देख रहे हैं कि हमारे ऊपर उरी, उरी में इसने कायराना पूरा हरकत की, पुलवामा में इसने क्या किया है ना, हमारे 26/11 में पाकिस्तान का हाथ है, हर जगह पे पाकिस्तान का हाथ है। लेकिन इंडिया जो है अगर पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर दे तो यही लोग पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे। एफ सिक्सटीन दे दिया उनको पैसा, एफ सिक्सटीन देने के बाद जो है उसको पैसा भी देते हैं कि भैया एक काम करो, लो 500 करोड़ रुपए रखो। और वो 500 करोड़ रुपए क्या करेगा, अगर किसी बेवड़े को अगर पैसे दोगे तो सबसे पहले वो क्या करता है, बेवड़े को अगर पैसे दोगे, दारू पीने वाला आदमी है, उसको उसके घर में 3 बच्चे हैं, बीबी है, उसको खाली पैसा तुम दो, सीधे वो जाएगा शुद्ध देसी शराब के ठेके में और वहां पे पहले छक भर के आनंद करेगा।
ठीक है। और फिर उसके बाद से वो पैसा बचेगा ही नहीं उसके पास। तो अब क्या है, पाकिस्तान वही बेवड़ा है, उसको अगर तुम पैसा दोगे भाई साहब तो वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, अपने देश के लोगों का विकास करेगा, अपने देश के बारे में सोचेगा। वो सबसे पहले अलकायदा, लश्कर तैयबा, है ना, इन सबको फंडिंग करेगा, उनको खड़ा करेगा और उनको क्या, वो क्या काम करेंगे, वो देश की सेवा करेंगे। वो लोगों को जो है बढ़िया बढ़िया तरीके से अल, अलकायदा जो है वो अपने नौजवानों को पाकिस्तान को हायर करता है, उनको ट्रेंड करता है, उनको जो है वो <laughs> नया नया जो है वो जगहों पर भेजता है। भाई साहब उनको बम बनाना सिखाता है, उनको ह्यूमन बम बनाना सिखाता है, उनको लोगों को मारना सिखाता है कि जो अल्लाह ने लोगों को भेजा है उनको मार के आइए। ये सारी चीजें पाकिस्तान ऐसा है। अब आप बाकी के कंट्रीज को देखिए, यहां पर यूएई को देखिए, सबसे सेफेस्ट कंट्री घोषित किया जा रहा है। यहां पर हम किसी पर्टिकुलर देश की अगर बात करते हैं ना, अगर आप किसी पर्टिकुलर अगर धर्म की भी बात करते हैं तो यूएई में भी इस्लामिक कंट्री है, सबसे सेफेस्ट सिटी है। लेकिन पाकिस्तान क्या है, वो दूसरों के लिए अनसेफ बनाया है और सबसे बड़ा अनसेफ हमारे खुद के लिए है। तो बड़ी भैया खतरनाक बात है। चलिए, तो रसिया को इसीलिए यहाँ पर बैन किया गया। बहुत बोरिंग लग रहा था क्लास में, तो हमने कहा थोड़ा सा मजा बांध दिया जाए। चलिए, हाँ सर अब छोड़ो ना, चलो यहाँ पे अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। यहाँ पे पीएमयूवाई प्रधानमंत्री जो हमारा उज्ज्वला दिवस है, इसको आप कौन से दिन देखेंगे? तो प्रधानमंत्री जो उज्ज्वला योजना है ये एलपीजी सिलेंडर्स के वितरण से संबंधित है। जो हमारा एलपीजी सिलेंडर्स हैं उनके वितरण से संबंधित ये हमारा दिवस होता है और ये हमारे एक मई को देंगे। यहां पर पहली बार सब्सिडी दी गई थी महिलाओं को सिलेंडर खरीदने की। अब मोदी जी ने सब्सिडी तो दे दी, सिलेंडर खरीद भी लिया, अब सिलेंडर ग्यारह सौ रुपए है, ग्यारह सौ रुपए में सिलेंडर <laughs> कौन भरवा देगा? तो गरीब आदमी भरवाए, कहेगा छोड़ो यार, लाओ लकड़ी चुनुआ, जा जंगल से लकड़ी काट के ला, यही है। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> अगला प्रश्न आपके सामने, वयोवृद्ध पत्रकार पद्मनाभ झा जी का 30 मई को निधन हो गया, ये कौन से समाचार पत्र के संस्थापक समूह में से एक थे? यार मैथ की क्लास कब होगी, बादल सिंह पूछ रहा है, कल भी पूछ रहा था। तो मैथ की क्लास आपकी होगी आज कितने बजे? तो ये देखिए 12 बजे लगा तो हुआ है, नंबर सिस्टम के पूछे गए सवाल आप यहाँ पे देख पाएंगे 12 बजे। तो 12 बजे आप जुड़िएगा, वहां पे जुड़ोगे हो नहीं, हमें पता है। पहली बात तो the Pioneer is right answer. The Pioneer जो है ये समाचार पत्र था जिसके हमारे पद्मनाभ झा जी जो है वो यहाँ पर संस्थापक थे। यहाँ पर हमारे भारतीय नौसेना के किस राज्य में सीकिंग 40B हेलीकॉप्टर पहले विदेशी रूप से विकसित नौसेना एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया गया? तो यहाँ पे 40B हेलीकॉप्टर जो है ये इंडिया के द्वारा बनाया गया है और आपको बताना है कहां पर इसका परीक्षण हुआ, तो ये हमारे उड़ीसा में इसका परीक्षण हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 27 जून को यहाँ पर केंद्रीय मंत्रालय के जिलों में प्रदर्शन ग्रेडिंग सूचकांक पीजीआईडी का जारी किया गया। किसने यहाँ पर कि परफॉर्मेंस जो हमारा ग्रेडिंग सिस्टम है कहाँ पर लेके आया गया, हर जगह पे अभी आ रहा है। तो आप देखेंगे ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा लाया गया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ऊपर टिक करिए। यहाँ पे आपको बताना है कि डार्क फाइबर मामले में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने किस इसकी पूर्व संस्था चित्रा रामकृष्णन और रवि वाराणसी सहित 18 संस्थाओं को दंडित किया है। कौन है ये? सेबी है, आरबीआई है, एफआरडीए है या आईआरडीआई है? क्या होना चाहिए? तो सही जवाब हो जाएगा ये हमारे सेबी है, security exchange board of India. Cochin shipyard ने जुलाई में भारतीय नौसेना का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत सौंप दिया। नाम क्या? कर्ण है, इंदिरा है, वरुण है या विक्रांत है? यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? यहाँ पर कोचिन शिपयार्ड ने भारतीय नौसेना में पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत को लॉन्च किया। नाम है Vikrant. Vikrant is right answer, Vikrant सही जवाब हो जाएगा। जुलाई 2022 में नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पे चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का उद्घाटन किया है। यहाँ पे आपको बताना है क्या होना चाहिए, पुडुचेरी, बंगलुरु, चेन्नई या भोपाल। नरेंद्र मोदी जी ने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का उद्घाटन किया, क्या होना चाहिए? यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा Chennai. Chennai is right answer, Chennai यहाँ पर सही उत्तर होगा, तीन number is right answer. Bharat और फिलिंग द ब्लैंक्स के बीच में वज्र प्रहार का तेरहवां संस्करण जो है हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुआ, ये कहां पर हुआ? बकलोह कहां पर है? अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी या जापान? तो भैया देखिए भारत और हमारे अमेरिका के बीच में, भारत और अमेरिका के बीच में वज्र प्रहार एक्सरसाइज हिमाचल प्रदेश में हुआ था, सही उत्तर हो जाएगा। चौथा यूएस ओपन का ग्रैंड स्लैम किस शहर में हुआ, जिसको हमारे इगा स्वाटेक और हमारे कार्लोस अल्कराज ने जीता है। कार्लोस अल्कराज यहां पर जीते, जवाब आपको बताना है। यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? New York. New York is right answer, New York यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? यहाँ पर एक रिपोर्ट के अनुसार विदेशी पर्यटकों की, की संख्या सबसे अधिक कहाँ पर थी? विदेशी पर्यटक जो है ये सबसे ज्यादा कहाँ पर आपको दिखाई दिए इस साल? तो ये हमारे कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा विदेशी पर्यटक आए, एक नंबर जवाब सही है। Ashoka trust for research and environmental ने हमारे तिमारा पानी नदी के ऊपर एक पहल की शुरुआत की। तो एट्री जो है ये कौन से शहर में स्थित है? तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो सिलिकॉन वैली के नाम से फेमस ये जगह है, सिलिकॉन वैली के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। इसको हम लोग यहाँ पर स्टार्टअप कैपिटल भी बोलते हैं, स्टार्टअप कैपिटल के नाम से भी जानी जाती है। नाम है बेंगलुरु। यहाँ पर आपको आ, सबसे बड़ा यहाँ पर देखना था serious and the scattering situation in our country, गंभीर और बढ़ती हुई स्थिति को देखते हुए किस देश को बाहर रखा गया है नोबेल हमारे समारोह से? भैया आप नोबेल में नहीं आएंगे, वही देश है, वही तीन चार देश, यू हमारे बेलारूस, रूस, ईरान, यही है, इनको बाहर रख दो, ये भैया समाज से बाहर हो, फिर बाहर चलो, समाज से बाहर बहिष्कृत हो। और यही जो फायदा है ना इंडिया उठाता है, कहेगा भाई साहब इनको समाज से बहिष्कृत किया गया है, इनको अपने में मिला, और एक अलग तरीके का जो है इनके साथ पैसा रुपीस में दे रहा है। डॉलर से जिन देशों को चिढ़ है उनको रुपीस में पैसा दे रहा है, और यही होती है डिप्लोमेसी। अगला प्रश्न आपके सामने, यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि लॉस एंजलिस पचासवें एनिवर्सरी सैटर्न्स अवार्ड में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यहाँ पर आर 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 है, आर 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 के ऊपर आप टिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि संचार श्रेणी का जो हमारा सेल्सफोर्स पार्टनर इनोवेशन अवार्ड है वहां पे आप क्या देखेंगे, प्रोडैप्ट के नाम से जाना जाता है, प्रोडैप्ट इज राइट आंसर। <coughs> यहाँ पर हमारे एम कैनेडी ने मरणोपरांत फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर से सम्मानित किया, उनका नाम क्या है? बांग्लादेश, ईरान, ओमान या पाकिस्तान। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब होगा यहाँ पर बांग्लादेश। बांग्लादेश के ऊपर टिक करके नंबर ले सकते हैं। ये हमारे एडवर्ड्स एम कैंडी मरणोपरांत पुरस्कार जीता है। 180 करोड़ की हमारी लागत के साथ रंगोली रायसन यात्रा सैन्य स्कूल स्थापित किया जा रहा है, कहाँ पे? कर्नाटक, महाराष्ट्र, केरला या उड़ीसा में। यहाँ पे आपको बताना है कि हमारे यहाँ पर संगोली रायसान नामक सैन्य स्कूल की स्थापना कहाँ पे हो रही है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ये हमारे कर्नाटक में, कर्नाटक में संगोली जो हमारे जगह है यहाँ पर इसकी स्थापना हो रही है और ये 180 करोड़ रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाए, एक बहुत बड़ी राशि है जो यहाँ इन्वेस्ट की जा रही है। यहाँ पे आपको बताना है कि हमारे स्वच्छ भारत मिशन रूरल एरियाज के सेकेंड फेज में 31 दिसंबर को सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त गांव, हमारे ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस गांव कौन से राज्य में है? कौन से राज्य में सबसे ज्यादा है? तो यहाँ पर जनता बोले सर तेलंगाना, और तेलंगाना इस लिस्ट में नंबर एक पर आपको दिखाई देगा। चैंपियंस लीग के सेंट पीटर्सबर्ग में हमारे Union of European Football Association का किस शहर में चुनाव हुआ? पेरिस, ब्रसेल्स, लंदन या म्यूनिक? सही जवाब हो जाएगा पेरिस। पेरिस में आप टिक कर सकते हैं। तो चैंपियंस लीग के जो हमारे Union of European Football Association है, ये आपको कहां पर? पेरिस में देखने को मिलेगा। भारत में युद्ध प्रभावित यूक्रेन से भारतीयों को लाने के लिए मिशन 219, इसका नाम क्या था? जब मैंने ये पढ़ाया था उसके 10 10 15 दिन के बाद सीजीएल का एग्जाम था और ये पूछा भी गया था सीजीएल के एग्जाम में, यूक्रेन में हमारे किस आंदोलन को चलाया गया, तो उसका नाम था ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा आप यहां पर देख सकते हैं, सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे हमारे भगत गुरु राजगुरु सुखदेव भगत सिंह, इनको सम्मानित करने के लिए शहीद दिवस कब होता है? तो शायद सभी को पता होगा, शहीद दिवस जो है ये 23 मार्च को हमारा सेलिब्रेट होता है, 23 मार्च को शहीद दिवस होता है। यहाँ पर हमारे खेल गांव उदयपुर में आयोजित 21वीं para swimming championship, para swimming championship किसने जीती है? ये गुजरात है, महाराष्ट्र है, यूपी है या पंजाब है? किसने ये हमारे टूर्नामेंट को जीता है? बिल्कुल, तो ये महाराष्ट्र ने जीता हुआ है, महाराष्ट्र ने इस टूर्नामेंट को जीता हुआ है। आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडल समिति की 2024 तक जारी रखने के लिए किस मिशन की मंजूरी दी है? जल जीवन मिशन, श्रम योगी मानधन योजना, पीएम स्वनिधि योजना, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज योजना। तो आर्थिक मामलों से जुड़ी हुई जो हमारी नीति है जो दिसंबर 2024 तक चालू रहेगी, उसका नाम है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना। यहाँ पे आप देख सकते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के छठे दिन जैन ने कितने, तो टोटल यहाँ पर ये हम नहीं करेंगे, 20 मेडल जो है वो जीते हैं जैन यूनिवर्सिटी ने। अठारहवां, आठवें योगा दिवस का थीम क्या है? <laughs> आठवां जो योगा दिवस है 2000 आप देखेंगे तो 14 में योगा डे हमारा सेलिब्रेट हुआ था और आपको बताना है कि योगा डे का थीम क्या है इस बार के। तो दोस्तों योगा डे के अगर हम थीम की बात करते हैं तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी, मानवता के लिए योगा, इस बार के थीम के साथ ये सेलिब्रेट हो रहा है। तो मानवता के लिए yoga is right answer. Eco rap ने किस बैंक की शोध रिपोर्ट इको रैप को जारी किया गया है? <clears throat> इको रैप जो है वो किसने जारी किया है? तो यहाँ पर आप देखेंगे तो सही जवाब होना चाहिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये इको रैप को जारी किया है, जिसके अभी हाल में ही चेयरमैन बने दिनेश खारा यहाँ के चेयरमैन बने हैं। और दिल्ली में आप देखेंगे इसका हेडक्वार्टर, दिल्ली में जो है, सॉरी अरे यार देखो दिल्ली में, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है, दिनेश खारा जी जो है वो इसके चेयरमैन बने हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, सीबीडीटी के चेयरमैन कौन बने? और दोस्तों ये देखिए सेम यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आया था, कराया हुआ है, कई बार कराया हुआ है। सीबीडीटी के नए चेयरमैन कौन बने? और देखिए ये प्रश्न आपके एग्जाम में भी पूछा गया अभी हाल में ही, नितिन गुप्ता जी, सेम क्वेश्चन, तो पूरे क्वेश्चन यही आते हैं। अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल हमें ये बढ़ाया गया था और नए कौन बने हुए हैं? तो अगर हम देखेंगे तो नए जो हमारे चेयरमैन बने हुए हैं वो है <laughs> कौन है नए चेयरमैन? तो जिनका कार्यकाल बढ़ा तो वो के के वेणुगोपाल जी हैं, लेकिन फिर अगस्त या सितंबर के महीने में हमारे जो नए बने थे आर वेंकट रमनी साहब, तो आर वेंकट रमनी जो है, आर वेंकट रमणी ये नए हमारे बने थे अटॉर्नी जनरल। वेंकट नागेश्वरन चलस्वामी ये हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। फाइनेंस सेक्रेटरी अगर पूछेंगे कौन है तो फाइनेंस सेक्रेटरी है ये भाई साहब, गलत मत करना। हमारे यहाँ पर जो Indian council of cultural relation जो है, इसका ये जो अवार्ड है इंडोलॉजिस्ट अवार्ड, ये किसको दिया गया? इंडोलॉजिस्ट अवार्ड किसको दिया गया है? तो इंडोलॉजिस्ट अवार्ड जो है ये हमारे जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को दिया गया है, मतलब चार नंबर ऑप्शन सही है। एआई फॉर भारत ये तो कर चुके हैं हम लोग। लुसाने डायमंड लीग में भाला फेंक प्रतियोगिता किसने जीती थी? यहाँ पर नदीम मोहम्मद है पाकिस्तान के, ग्रेनेडा के एडरसन पीटर्स है, जोहान स्वेटर है या नीरज चोपड़ा। दोस्तों सबसे शॉकिंग लगा था जब हमारे <clears throat> वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप में, वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप में नीरज चोपड़ा को सिल्वर मेडल मिला, क्योंकि यहां पर हमें गोल्ड मेडल किसने, एंडरसन पीटर्स ने कुछ 90 मीटर समथिंग जो है भाला फेंक करके ये ग्रेनेडा के हैं तहलका मचा दिया। लेकिन फिर नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग में वापसी की, यहां पर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, सबको पीछे छोड़ दिया, तो नीरज चोपड़ा यहां पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 29 अगस्त को 11,000 से अधिक पंचायतों में राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक शुरू हुआ, पंजाब, गुजरात, राजस्थान या उड़ीसा।
तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए यहाँ पर हमारे ऑप्शन नंबर थ्री राजस्थान में ये हमारे राजीव गांधी ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई। अगला क्वेश्चन है, वेस्ट जोन ने कोयम्बटूर के साउथ जोन को हरा करके 25 सितंबर को दिलीप ट्रॉफी का खिताब जीता। वेस्ट जोन के कप्तान कौन थे? तो दोस्तों देखो, सबसे पहले हमारे जितनी भी क्रिकेट की ट्रॉफी हुई है, रणजी ट्रॉफी हो गया, देवधर ट्रॉफी हो गया, है ना, ये सब क्रिकेट की ट्रॉफियां हैं। उसके बाद से ईरानी ट्रॉफी हो गया, उसके बाद से अभी आपने देखा कि विजय हजारे ट्रॉफी भी शानदार तरीके से हो गया, विजय <coughs> विजय हजारे भी आपका हो गया, विजय हजारे। उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो दिलीप ट्रॉफी हो गया। ये सारे हमारे जो है <coughs> सैयद मुश्ताक अली हो गया, तो ये सारी ट्रॉफी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब क्रिकेट से संबंधित है। अब ये हमारे जो है टूर्नामेंट इसमें ज्यादातर हो गए, जैसे कि अगर आप देखेंगे रणजी किसने जीता है, मध्य प्रदेश ने किसको हरा करके, तो मुंबई को हरा करके, देवधर अभी नहीं हुआ। ईरानी ट्रॉफी की अगर हम लोग बात करते हैं तो रेस्ट ऑफ इंडिया ने जीता हुआ है, रेस्ट ऑफ इंडिया ने सौराष्ट्र को हरा करके जीता हुआ है। विजय हजारे की बात करते हैं तो सौराष्ट्र रिटर्न हो गया, सौराष्ट्र ने इसको जीत लिया है। यहाँ पे हमारे कौन, जयदेव उनदकट ने यहाँ पे कप्तान थे। दिलीप ट्रॉफी जैसा कि आपको पता है वेस्ट जोन ने जीता हुआ है, है ना। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी मुंबई ने जीता हुआ है। तो ये हमारे टूर्नामेंट है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सब क्रिकेट से संबंधित है, देसी टूर्नामेंट है, सब आपके सामने लिखा हुआ है। अब यहाँ पे क्वेश्चन यही नहीं पूछेगा किसने जीता है, पूछेगा डिटेल में, वो मैं आपको कराता हूँ डेली सुबह छह बजे। तो अजिंक्य रहाणे वेस्ट जोन के कप्तान है, याद रखिएगा। <coughs> अगला क्वेश्चन है, ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज के सीईओ के तौर पर किसको चुना गया है? रजनीत हमारे सिंह कोहली हैं, विजय जजूसा है, बंडारू बिल्सन है, प्रलय मंडल है, या आपको और कुछ भी लग रहा है वो भी जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए हमारे Ranjit Singh Kohli is right answer. चलिए अगला प्रश्न बनाते हैं। यहाँ पे प्रायोरिटी पैथेंसिस सूची में नौ उन्नीस अलग अलग फंगस बीमारियों को बताने वाला ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या? डब्ल्यू एच ओ है, आई सी एम आर है, सी डी एस है या सेफ केस। तो फंगस से होने वाली बीमारियों के बारे में बताया था उन्नीस जो कि काफी खतरनाक है, लाइफ थ्रेटनिंग है, वो डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, याद रखिएगा हेडक्वार्टर जिनेवा में है, और टेड्रस एधनम जो है वो इसके हमारे चेयरपर्सन है। ठीक है, चलिए तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं कल आठ बजे फिर से आप जुड़िएगा, सुबह छह बजे जुड़िएगा, है ना। अब मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा, आना है तो आप आइए, वरना छुट्टी मारिए, कोई दिक्कत नहीं है। और इस क्लास की पीडीएफ आपको वैसे मिल जाएगी, नहीं मिल भी सकती है, तो इस क्लास की पीडीएफ आपको मिलेगी कहाँ पर, हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए, है ना, इसका जो सेकंड पार्ट है वो हम लोग करेंगे, क्योंकि एक एक दिन में आप पूरे एक साल के करंट अफेयर्स नहीं कर पाएंगे, है ना। तो और भी क्वेश्चन हम लोग करेंगे अपने सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए आप लोगों को यहाँ पर बहुत बहुत धन्यवाद।